नमस्कार, जय जोहार, good evening to all of you. आ गए हैं आप सभी, सभी को मेरा गुड इवनिंग है, सभी को मेरा गुड इवनिंग है। मिथुन, रुपेश, सुरभि, अन्नू, युवराज, श्वेता, पूजा, जयदीप, है ना। चलिए, खाना पीना छोड़ के आए हैं हम सब, तो खाने पीने का इंतज़ार बाद में करिएगा, ठीक है। आज शुरुआत करते हैं हम लोग monetary policy की, मौद्रिक नीति की। और मैं आपको ये विश्वास दिलाना चाहूँगा कि इस टॉपिक को पढ़ने के बाद, यानी मौद्रिक नीति जो आज हम पढ़ेंगे, यदि अभी तक जहां भी और जिस भी सोर्सेस से आपने पढ़ा हो मौद्रिक नीति को, monetary policy को, यदि आज के लेक्चर में आपको आनंद नहीं आया, और आज के लेक्चर में, ये मैं बहुत बड़ी बात कहने जा रहा हूँ, आज के लेक्चर में यदि आपको monetary policy समझ नहीं आई या आपने समझी तो उससे अच्छा समझ नहीं आया और सबसे बेहतरीन कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हुआ, तो मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा, ठीक है। तो आज शुरू करेंगे ये टॉपिक monetary policy. और monetary policy आपको मैं नहीं समझाऊंगा, हमारे कथाओं में, हमारे धर्म ग्रंथों में राम और रावण का जिक्र आता है। तो आज धर्म को साइड में रखते हैं। रावण बुराई का प्रतीक जरूर था और राम अच्छाई के प्रतीक जरूर थे, पर रावण भी ज्ञानी था और राम भी ज्ञानी थे। तो हमको पॉजिटिव चीज़ें लेनी है सबसे। तो आज राम और रावण हमको क्या समझाएंगे monetary policy, एक झलक मैं आपको दिखा देता हूं, फिर इस टॉपिक की हम शुरुआत करेंगे कि कैसे राम और रावण आज आपको monetary policy यानी मौद्रिक नीति समझाने आए हैं। ये विषय को हमारे इंटरेस्टिंग तो बनाता ही है, साथ ही साथ हमें कुछ चीज़ें भी सिखलाता है कि कैसे अपने मिथकों से बाकी सारी चीज़ों को अलग रख के हम कैसे ज्ञान ले सकते हैं, कैसे आसान तरीके से चीज़ों को समझ सकते हैं। तो आज आपको ये रावण है और बाद में कौन आएंगे, तो राम आएंगे, ठीक है ना। तो मैंने राम और रावण की जो भी यहाँ जो प्रतीक लिया है, है ना, वो सिर्फ और सिर्फ ज्ञानार्जन के लिए लिया है। दोनों के अंदर ज्ञान था, है ना, और दोनों के धर्म को अलग रखते हुए आज दोनों जो है आपको ज्ञान दे करके जाएंगे। तो इन सुंदर चित्रों के माध्यम से आज हम मौद्रिक नीति को समझने जा रहे हैं। और यही कारण है कि मैंने आपको कहा है कि यदि आज आपको मौद्रिक नीति समझ में नहीं आएगी तो मैं पढ़ाना छोड़ दूंगा, ठीक है। जय श्री राम। चलिए ठीक है, अच्छी बात है। लेकिन रावण के ज्ञान से भी हमें सीखने मिलेगा और श्री राम के ज्ञान से भी आज हमको सीखने को मिलेगा। आज देखेंगे हम कि मौद्रिक नीति किस तरीके से हम समझ सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए शुरुआत करते हैं, सबके सब आ गए हैं, आइए इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं। मौद्रिक नीति या monetary policy, जहां से हमने फिस्कल पॉलिसी यानी राजकोषीय नीति की शुरुआत की थी। आज वहीं से हम अपने लेक्चर की शुरुआत करने वाले हैं, इस ऐतिहासिक लेक्चर की शुरुआत करने वाले हैं जो आपको एक लेक्चर में पूरी monetary policy समझा देगा और इस लेवल पे समझाएगा कि आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे CGPSC के भी और यूपीएससी के भी यहीं इस क्लास के अंदर, ठीक है ना। तो आइए शुरुआत करते हैं। देखिए, भारत एक परिवार है, हमने ये कहा था, ठीक है, और उस परिवार में दो मेंबर हैं, एक तो मदर हैं और एक फादर हैं। हमने आरबीआई को फादर माना था, ये फिस्कल पॉलिसी की तो बात हमने कर ली पिछले लेक्चरों में। आरबीआई को हमने फादर माना था, यानी आरबीआई जो है वो करेंसी इशू करता है, यानी पैसा कमाता है, सिंपल शब्दों में समझें तो। और सारी चीज़ें जो हैं, हाँ बेटा सारी चीज़ें हिंदी में प्रोवाइड होंगी, आपको दिखेंगी सारी चीज़ें, यहाँ बोलते जाऊंगा, आप रनिंग नोट्स बनाते जाएंगे और किसी भी प्रकार का कोई तनाव नहीं लेंगे। बिल्कुल आज का टॉपिक बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, दिल थाम के बैठिए, कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, मौसम बदलने वाला है, ठीक है ना। तो आरबीआई एक फादर के रूप में काम कर रहा है जो issuer of currency, issuer of currency मतलब नोट छापने का काम कर रहा है, या समझ जाइए इजी भाषा में नोट कमाने का काम कर रहा है। तो हमारे यहाँ जो नोट छापने का काम है या करेंसी की जो प्रिंटिंग है वो दो जगह में होती है बेटा। एक तो होती है नासिक में जो महाराष्ट्र में पड़ता है, ठीक है, और दूसरा कहाँ होता है, देवास, मध्य प्रदेश। तो ये भी क्वेश्चन आता है कि कहाँ पे करेंसी नोटों की छपाई होती है, तो ये आरबीआई के अंतर्गत होती है। और आरबीआई के अंतर्गत एक डिपार्टमेंट है जिसके अंतर्गत इसकी छपाई होती है, ठीक है ना। आरबीआई के अंदर नोट प्रिंटिंग का एक अलग से डिपार्टमेंट है जिसके अंतर्गत इसकी छपाई होती है। कई बार यह भी प्रश्न आता है कि ठीक है, आरबीआई जो है वो स्वतंत्र संस्था है, वो मौद्रिक नीति बनाती है, लेकिन आरबीआई का ओनर कौन है? तो याद रखना, घर में भले ही पुरुषवादी समाज है, लेकिन घर में ओनर कौन होती हैं, राज करने वाली कौन होती हैं, माता जी। तो याद रखना आरबीआई भी जो है बेटा वो वित्त मंत्रालय के अंतर्गत आता है। क्लियर है कि नहीं? ठीक है ना। आरबीआई भी किसके अंतर्गत आता है? वित्त मंत्रालय के अंतर्गत आता है। जैसे घर का संचालन माता जी करती हैं, वैसे ही आरबीआई का भी संचालन कौन करता है? वित्त मंत्रालय करता है। तो वित्त मंत्रालय ही आरबीआई के ऊपर रहेगा, याद रखना। क्लियर है कि नहीं सभी को? ठीक। लेकिन क्योंकि आरबीआई एक स्वतंत्र संस्था है, इसको राजकोषीय नीति बनाने का काम मिला है, तो इसको मौद्रिक नीति बनाने का काम मिला है। तो प्रश्न आता है, सिंपल प्रश्न आता है कि मौद्रिक नीति कौन बनाता है, तो यदि आरबीआई ऑप्शन में है तो आप आरबीआई को टिक करेंगे। हालांकि मैं आपको यह चीज बता रहा हूं कि बनाने को तो आरबीआई ही monetary policy बनाता है, मौद्रिक नीति बनाता है, लेकिन थोड़ी देर में हम देखेंगे कि आरबीआई के अंतर्गत एक नई संस्था भी आ गई। लेकिन जनरल जो ट्रेंड है क्वेश्चंस का, चाहे पीएससी में हो चाहे किसी भी एग्जाम में हो, कि आरबीआई जो है वो क्या बनाता है, मौद्रिक नीति बनाता है। तो इस चीज को याद रखेंगे। क्लियर है कि नहीं सभी को? यहां तक सारी चीजें क्लियर हैं तो हम आगे बढ़ते हैं। देखिए, आरबीआई मौद्रिक नीति बनाता है, इतना हमको समझ में आ गया है, ठीक है। तो हम देखेंगे आरबीआई और उसकी मौद्रिक नीति, RBI and its Monetary policy. तो सबसे पहले ध्यान देंगे कि आरबीआई क्या है। तो आरबीआई है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है ना। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया यानी जितने भी हमारे बैंक हैं, हमारे यहाँ जितने भी बैंक हैं, उसका सबसे जो उसका केंद्रीय बैंक है, सबसे जो बड़ा बैंक है, जिसके अंतर्गत, जिसके नियंत्रण में सारे बैंक आते हैं, वो बैंक क्या कहलाता है बेटा? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कहलाता है, ठीक है ना। तो देखेंगे, ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से सुनना, एक ही बार में यहीं के यहीं आपको चीजें याद हो जाएंगी और अभी के अभी आपको चीजें याद हो जाएंगी। ध्यान से सुनना, यंग हिल्टन समिति, देखो आरबीआई का गठन जब हुआ था ना, तब हमारा भारत देश आजाद नहीं हुआ था। अंग्रेजों के समय में अंग्रेजों ने हमको बहुत सारी अच्छी चीजें दी, जिसमें एक रेलवे भी है, एक पोस्ट ऑफिस है, और उसमें एक अच्छी चीज क्या है? आरबीआई। हालांकि जो उन्होंने भारत से पैसा वसूला था, जहां डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा। हर 15 अगस्त 26 जनवरी में ये गाना हमको सुनने को मिलता था। वाकई में हमारा देश जो था वो सोने की चिड़िया थी। अंग्रेजों ने पूरा पैसा इकट्ठा कर लिया, हमारा पूरा पैसा लूट लिया, ठीक है, और लूट करके कहाँ रखा? लूटने के लिए कोई बैंक चाहिए, तो उन्होंने लूटने के, लूट का माल रखने के लिए, लूट का पूरा जो हमारा पैसा रखने के लिए कौन सा बैंक बनाया? आरबीआई बनाया। हालांकि बाद में आरबीआई का स्वरूप चेंज होगा, ठीक है ना। तो ध्यान से सुनना, यंग हिल्टन कमेटी, ये यंग जो नाम दिखाई दे रहा है ये भी अंग्रेज का नाम है, और हिल्टन जो दिखाई दे रहा है ये भी अंग्रेज का नाम है। तो यंग हिल्टन कमेटी या कई कई जगह हिल्टन यंग कमेटी भी दिखाई, दिखा, दिखाई देगा आपको। ये 1926 में बनी थी बेटा। कब बनी थी? 1926 में। तो 1926 में आपकी यंग हिल्टन कमेटी बनी थी। यंग हिल्टन कमेटी बनी थी किसके लिए? आरबीआई के गठन के लिए। इसने रिकमेंड किया, ठीक है, जो समितियां बनती हैं वो सिर्फ प्रस्ताव देती हैं, इसने प्रस्ताव दिया और इसके प्रस्ताव के आधार पर एक और समिति बनी, ठीक है, चार साल बाद, याद रखना चार साल बाद यानी 1930 में, 1926-26 में यंग हिल्टन कमेटी बनी, ठीक है ना। इसने प्रस्ताव दिया कि केंद्रीय बैंक बनना चाहिए। अब इसके प्रस्ताव के आधार पर एक केंद्रीय बैंक जांच समिति बनी जो जांच करेगी, किसकी जांच करेगी कि वाकई में केंद्रीय बैंक का गठन होना चाहिए क्या, कि जो भारत सोने की चिड़िया है वहां से जो हमने पैसा लिया है उसको रखने के लिए पैसा बैंक चाहिए क्या। तो ये बैंक समिति जो है चार साल बाद बनी 1930 में। और फिर याद रखना यहां भी प्लस फोर किए हैं तो यहां भी प्लस फोर करेंगे। फिर चार साल बाद आरबीआई एक्ट 1934 बना और इस आरबीआई एक्ट के माध्यम से आरबीआई की स्थापना हुई। क्लियर है यहां तक? अच्छा लगा, thank you, हमें भी अच्छा लगा। जब भी देशभक्ति की बात होती है अच्छा लगता है, लेकिन इस देशभक्ति के माध्यम से आप कॉन्सेप्ट को समझेंगे, आप चीजों को समझेंगे कि कैसे भारत ने स्वतंत्र पराधीन था पहले अंग्रेजों के तहत, अब कैसे वो स्वाधीन हुआ और कैसे कैसे विकास हुआ। तो उसके अंतर्गत हम आरबीआई पढ़ रहे हैं। हमने देखा यंग हिल्टन समिति बनी 1926 में, उसके चार साल बाद केंद्रीय बैंक जांच समिति यानी सेंट्रल बैंक इन्वेस्टिगेशन कमेटी, उसके चार साल बाद 1934 में आरबीआई एक्ट 1934 आया, जिसके मार्फत आरबीआई की स्थापना हुई। क्लियर है यहां तक सभी को? वेरी गुड। चलिए, एक अप्रैल 1935, यदि अच्छे से समझोगे तो आखिरी में एक बार और गाना सुनाऊंगा, ठीक है ना। तो आरबीआई जो है एक अप्रैल 1935 को स्थापित हुआ। एक्ट तो यही था बेटा, ठीक है ना। लेकिन जब भी कानून बनता है, कल भी हम देख रहे थे कि कोई कानून जब जो कोई बिल आता है तो उसको कानून बनने में समय लगता है। पहले संसद यानी लोकसभा राज्यसभा से पास होगा, उसके बाद जब तक राष्ट्रपति का हस्ताक्षर नहीं होगा तब तक वो एक्ट नहीं बनता है। तो जब ये 1934 जो आरबीआई एक्ट आया तो इसको थोड़ा सा पास होने में समय लगा, लगभग एक साल का समय लगा, और 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई। कई लोग दोनों में कंफ्यूजन करते हैं, 1934 या 1935। याद रखना, आरबीआई की स्थापना आरबीआई एक्ट 1934 के माध्यम से हुई, लेकिन जो डेट थी, जो तारीख थी, वो थी 1 अप्रैल 1935। क्लियर है सभी को? क्लियर है सभी को? ठीक है ना। और 1935 में, ठीक है, आरबीआई की स्थापना हुई 1 अप्रैल 1935 में। तब 1 अप्रैल 1935 को इसके जो गवर्नर बने उनका नाम था सर, सरवर मत लगाओ, ऑसबॉर्न स्मिथ, ठीक है ना। क्या नाम था? Osborne Smith. क्लियर है? क्यों सरवर लगाना है ना? लॉर्ड, आप सब पढ़ते होगे वायसराय, लॉर्ड कॉर्नवालिस, हटाओ लॉर्ड को यार, जिन्होंने हमारे ऊपर राज किया उनके सामने हम लॉर्ड लगा रहे हैं, उनको भगवान का हम दर्जा दे रहे हैं, ठीक है। तो ऑसबॉर्न स्मिथ, बस इतना याद रखना, ये जो थे ये आरबीआई के गवर्नर थे। कब? जब 1935 में ये जब भारत के ऊपर राज कर रहे थे तब। क्लियर है बात, समझ में आई? ठीक है ना। तो देखो, हाँ, तो 1935 में सब आएगा, पहले से क्लास में पढ़ो, ध्यान दो। 1935 में ऑसबॉर्न स्मिथ जो है क्या बने? आरबीआई के गवर्नर बने। नाम से ही समझ में आ रहा है अंग्रेज थे, ठीक है ना, क्योंकि अंग्रेजों के अधीन में था बेटा, ठीक। 1935 में आरबीआई की स्थापना हुई थी। 1935 में ऑसबॉर्न स्मिथ क्या बने? इसके प्रेसिडेंट बने, मतलब गवर्नर बने। और कल का कलकत्ता और आज का कोलकाता, ठीक है ना, कल का कलकत्ता और आज का है ना मॉन्स्टर, ठीक, कल का कलकत्ता और आज का कोलकाता जो था वो हेडक्वार्टर बना किसका? आरबीआई का, ठीक है ना। लेकिन 1935 से 1937 तक, यानी दो साल तक के कोलकाता में रहा, ठीक है। और उसके बाद कोलकाता से पूरा काता हो गया, यानी पत्ता साफ हो गया, तो हेडक्वार्टर कहाँ शिफ्ट कर लिए?
मुंबई में। आप सभी ने मॉडर्न हिस्ट्री में पढ़ा होगा कि रिवॉल्ट का, यानी जो हमारा नेशनल मूवमेंट चल रहा था, जो क्रांतिकारी आंदोलन चल रहा था, उसमें सबसे बड़ा क्रांतिकारी आंदोलन किस कहाँ चल रहा था? बंगाल में चल रहा था, ठीक है ना। तो हालत खराब हो गई इनकी, दो साल में पूरा पैसा हमारे सोने की चिड़िया से पैसा इकट्ठा करके आरबीआई में रखा, कोलकाता में उसको स्थापित कर दिया। जितने भी रिवॉल्यूशनरी थे, है ना, जितने भी क्रांतिकारी थे, उन्होंने दो साल के अंदर इनको भगा दिया और दो साल के अंदर ये भाग के कहाँ चले गए बेटा? मुंबई। और तब से लेकर के आज तक आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में, ठीक है ना। क्लियर है कि नहीं बात सब सब समझ में आ रही है? हाँ ठीक है ना। बंगाल से भगा दिया गया इनको, 1935 से लेकर के 1937 तक बंगाल में रहे, कोलकाता में, और इनके बाद इनका कोलकाता हो गया और उसके बाद 1937 से आज तक आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो मुंबई में है। आ रही बात समझ में? ठीक, वेरी गुड। तो 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई, आरबीआई एक्ट 1934 के माध्यम से, हेडक्वार्टर बना कोलकाता 1935 में, दो साल बाद शिफ्ट हुआ 1937 में कहा? मुंबई। क्लियर है सभी को? ठीक। ऑसबॉर्न स्मिथ जो थे इसके उस समय गवर्नर रहे थे। अब हमारा भारत देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, 1947 15 अगस्त। आप सभी को यह तारीख, बच्चे बच्चे को यह तारीख याद है कि इस दिन हमारा देश आज़ाद हुआ और इसलिए इसके बाद राष्ट्रीयकरण की प्रक्रिया शुरू हुई। राष्ट्रीयकरण मतलब क्या था बेटा? कि राष्ट्रीयकरण कहने का मतलब यह है कि अब आरबीआई हमारे राष्ट्र का केंद्रीय बैंक बनेगा। पहले तो अंग्रेजों ने लूटने के लिए बनाया था, लेकिन अब हम अपने सारे बैंकों को, अपनी सारी बैंकिंग प्रणाली को इसके अंतर्गत रखेंगे और इसलिए उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारे देश के आज़ाद होने के दो साल बाद, बहुत आसान है याद रखना, देखो 1935 में आरबीआई की स्थापना हुई थी, दो साल बाद यानी उन्नीस सौ सैंतीस में उसका हेडक्वार्टर शिफ्ट कर दिया गया कहाँ? कोलकाता से मुंबई। और वैसे यहाँ पे क्या हो रहा है, हमारा देश आज़ाद हुआ उन्नीस सौ सैंतालीस में, दो साल बाद यानी 1949, पहले न्यू ईयर के दिन, अभी आने वाला है नया साल, तो नए साल में 1 जनवरी 1949 को आरबीआई का नेशनलाइजेशन किया गया। तो प्रश्न पूछेगा आरबीआई को राष्ट्रीयकृत कब किया गया, तो क्या बोलोगे? 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को। स्थापना 1 अप्रैल 1935, राष्ट्रीयकरण यानी नेशनलाइजेशन 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास। क्लियर है यहां तक सभी को? क्लियर है कि नहीं? वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखो सर, अब आरबीआई के बारे में आपने पढ़ा दिया, लेकिन आप ये तो बताओ कि आरबीआई काम क्या-क्या करती है। सबसे पहला, सबसे पहला, ठीक है, सबसे पहला आरबीआई जो काम करती है नंबर एक पे, नंबर एक पे कि वो केंद्रीय बैंक है बेटा, सेंट्रल बैंक है, ठीक है ना, केंद्रीय बैंक, यानी केंद्रीय बैंक को हम क्या बोल सकते हैं? बैंकों का बैंक, ठीक है। तो हमारे यहाँ जितने भी बैंक होंगे उनके अंदर में, इसके आरबीआई के अंडर में रहेंगे। और याद रखना, एक एक्ट मैंने आपको याद करवाया था थोड़ी देर पहले, जिसका नाम क्या हमने लिया था, आरबीआई एक्ट 1934, ठीक है।
इस एक्ट को याद रखना, ठीक, इस एक्ट को याद रखना, इस एक्ट के माध्यम से ही बैंक बनेंगे, ठीक है ना। क्लियर है सभी को? तो देखो सेंट्रल बैंक है, बैंकों का बैंक है, यानी बैंक के से रिलेटेड जितनी भी सारी चीज़ें होंगी, बैंकों को निर्देशित करना, ठीक है, बैंकों को कंट्रोल करना, बैंकों को डायरेक्शन देना, बैंकों को रेगुलेट करना, ये सारा काम कौन करेगा? आरबीआई करेगा। क्लियर है सभी को? ठीक है ना। तो सारे बैंकों का जो कंट्रोल है वो किसके अंतर्गत रहेगा? आरबीआई के अंतर्गत रहेगा। और डरना मत, बस एक छोटा सा चीज बता रहा हूं, आरबीआई एक्ट 1934, अब जैसे हमारा संविधान है तो बहुत सारी अनुसूचियां हैं उसके अंतर्गत, तो आरबीआई एक्ट 1934 में भी एक छोटी सी अनुसूची है, उस अनुसूची का नाम है अनुसूची दो या शेड्यूल टू। क्लियर है? अनुसूची दो या शेड्यूल टू। आरबीआई एक्ट 1934 में बिल्कुल तनाव लेने की जरूरत नहीं, आराम से समझेंगे। सर आपने बताया था आरबीआई एक्ट 1934 के माध्यम से आरबीआई की स्थापना हुई थी। सर आरबीआई सेंट्रल बैंक था, आरबीआई सेंट्रल बैंक था और इसकी स्थापना के लिए एक्ट बना, और जिन बैंकों को ये लीड कर रहा है, मतलब पापा के लिए एक्ट बना और बच्चों के लिए कोई एक्ट नहीं है क्या? बच्चों के लिए बिल्कुल एक्ट है। इसी एक्ट के अंतर्गत एक अनुसूची दी गई। ये बड़ा एक्ट है यानी बड़ा बैंक, यानी पापा जी के लिए, यानी दादाजी के लिए, ठीक है ना। और पिताजी के लिए क्या बनेगा? तो छोटा शेड्यूल बनेगा कि तुम इसके अंदर में रहोगे, तुम इसके कंट्रोल में रहोगे। और इसलिए आरबीआई एक्ट 1934 जो है वो आरबीआई की स्थापना के लिए बना था। इसके अंतर्गत अनुसूची दो यानी शेड्यूल टू के अंतर्गत जितने भी बैंक आते हैं उनको क्या बोलते हैं? अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक यानी शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक। आ रही बात समझ में? ठीक है ना। तो कौन है शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक या अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक? वाणिज्यिक मन का मतलब जिसका पैसे से लेन देन है, और शेड्यूल्ड मतलब जो शेड्यूल टू में है, किसके? आरबीआई एक्ट 1934 के, ठीक है ना। तो आरबीआई एक्ट 1934 के अनुसूची दो में वर्णित बैंक अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक कहलाते हैं, या the banks mentioned in the schedule two of the RBI act 1934 are known as scheduled commercial bank, ठीक है ना। इतना समझ में आ गया? ठीक, ये प्रश्न पूछेगा तो बता दोगे कि शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक किसको बोलते हैं, लेकिन हम लोग बार बार scheduled commercial bank, scheduled commercial bank नहीं बोलेंगे, हम शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक को बस बैंक बोलेंगे। तो जब भी मैं बैंक बोलूंगा तो समझना मैं किसकी बात कर रहा हूं, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक यानी अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों के। क्लियर है? तो यहां लिख रहा हूं बैंकों का बैंक मतलब समझ जाना क्या, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंकों का बैंक यानी अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों का जो बैंक है वो कौन है? आरबीआई है। क्लियर है कि नहीं सभी को? ठीक, तो देखो नंबर एक पे सेंट्रल बैंक है, केंद्रीय बैंक किसका केंद्रीय बैंक है? जिस शेड्यूल के अंतर्गत, जिस एक्ट के अंतर्गत ये आरबीआई बना है उसके अंदर जो शेड्यूल है, उसके अंदर जो अनुसूची है, उस अनुसूची के अंदर जितने बैंक बने हैं उन सब का ये पापा है और इसलिए इसका नाम आरबीआई रखा गया है। आ रही बात समझ में? क्लियर है कि नहीं? तो देखो सेंट्रल बैंक, बैंक जितने भी अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक है, चाहे ग्रामीण बैंक है, चाहे जो भी बैंक है, सबका केंद्रीय बैंक कौन है? आरबीआई। ठीक, तो यहां बैंक लिखूंगा तो समझ जाना क्या, अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक। तीसरा सर आपने बताया था कि पापा जी मम्मी के अंडर में ही रहते हैं, यानी कि जो आरबीआई है वो वित्त मंत्रालय के अंतर्गत ही काम करता है। हाँ बिल्कुल सही बात है, यदि आरबीआई वित्त मंत्रालय के अंतर्गत ही काम करता है, यदि पापा मम्मी के कहने पर ही काम करते हैं तो अच्छी बात है, क्योंकि आरबीआई उनको, जो माता जी हैं, जो वित्त मंत्रालय है, उनको सही डायरेक्शन देता है, ठीक है ना। तो यहाँ, यहाँ यही काम होता है कि आरबीआई को भी सही डायरेक्शन कौन देता है, वित्त मंत्रालय देता है। लेकिन जो पैसे कमाने का काम है, जो नोट छापने का काम है, जो मुद्रा का निर्गमन करने का काम है, जो इशूअर ऑफ करेंसी है, ठीक है ना, जो पैसा लेकर के आता है, जो नोट छापता है दो जगह, ठीक है, कहाँ कहाँ दो बिजनेस चल रहे हैं आरबीआई के, समझ जाओ। आरबीआई यदि पिताजी है तो उसके दो बिजनेस, एक नासिक में महाराष्ट्र में और एक देवास में मध्य प्रदेश में, दोनों जगह, ठीक है ना, दोनों जगह क्या कर रहे हैं, दोनों जगह नोट की छपाई हो रही है। नो बेटा, RBI is father of banks मत बोलना, नहीं नहीं, ये समझने के लिए है, ये कहीं नहीं लिखा है। RBI is the bank of banks, ठीक है, बिल्कुल गलत मत आ, उसको ये तरीके से बोलना। RBI is the bank of banks, ठीक है ना, फादर ऑफ बैंक्स कभी नहीं बोलना है, बस ये हम समझने के लिए बोल रहे हैं, ठीक है ना। RBI is the bank of banks, ठीक। बैंक ऑफ इंग्लैंड को बैंकों की माँ कहा जाता था, ठीक है, पहले ये प्रश्न आया करता था, बैंक ऑफ इंग्लैंड को बैंकों की माँ कहा जाता था, लेकिन आरबीआई बैंकों का पिताजी नहीं है, ठीक है ना। हाँ, पिता के रूप में काम कर रहा है वो तो हम समझने के लिए बोल रहे हैं, यहाँ जो जो लिख रहा हूँ वही ऑथेंटिक चीज़ें हैं, ठीक है ना। तो देखो, सेंट्रल बैंक है, बैंकों का बैंक है, ये गवर्नमेंट का भी बैंक है, यानी सरकार का भी बैंक है। यदि सरकार को पैसे की जरूरत पड़ती है तो कौन उपलब्ध कराएगा? यदि वित्त मंत्रालय को, यदि माताजी को पैसे की जरूरत पड़ती है तो कौन उपलब्ध कराएगा? पिताजी उपलब्ध कराएंगे, क्योंकि माताजी पढ़ी लिखी हैं लेकिन पूरा घर संभाल रही हैं। आप जो है बिजनेस कर रहे हैं तो पैसे की उपलब्ध कौन कराएगा? आरबीआई करवाएगा। इसलिए वित्त मंत्रालय को यानी सरकार को भी जब पैसे की जरूरत पड़ती है तो कौन उपलब्ध कराता है पैसा? तो आरबीआई उपलब्ध कराता है, ठीक है ना। तो सेंट्रल बैंक हो गया, बैंकों का बैंक हो गया, गवर्नमेंट का बैंक हो गया, ठीक है। नंबर चौथे पे आप सभी को पता है इशूअर ऑफ द करेंसी, ठीक है ना, मुद्रा का निर्गमन करता। इशूअर ऑफ द करेंसी का कोई मतलब नहीं है, इशूअर ऑफ द करेंसी का मतलब है कि नोट छाप रहा है कौन? आरबीआई, ठीक है ना। क्लियर है कि नहीं? ठीक। आरबीआई कितना पैसा छाप सकता है, बिल्कुल उस पर आ रहा हूं बेटा। आरबीआई पहले ऐसे तो फिर वो जितना भी जितना मन करे उतना पैसा छाप लेगा आरबीआई, ठीक है। और कई लोग ये भी बोलते हैं सर पैसा नोट छाप के गरीबी दूर की जा सकती है क्या, सबको नोट बांट दे तो गरीबी ही कहाँ रहेगी। तो आज उन सारी चीज़ों पे अपन बात करेंगे, ठीक है ना। आरबीआई एक साल में कितना पैसा छाप सकता है ये भी मैं आपको बिल्कुल बताऊंगा, ठीक है ना। क्लियर है कि नहीं सभी को? देखिए, तो सेंट्रल बैंक हो गया, बैंकों का बैंक हो गया, गवर्नमेंट का बैंक हो गया, इशूअर ऑफ करेंसी हो गया, ठीक है ना। और पांचवें नंबर पे क्या बोलेंगे अपन, Lender of the last resort, यानी अंतिम करदाता। किसी भी बैंक को पैसे की जरूरत पड़ रही है तो किसी भी बैंक को पैसे की जरूरत पड़ रही है तो किसके पास जा सकता है? आरबीआई के पास जा सकता है। इसलिए अंतिम करदाता जो है, lender of the last resort कौन है बेटा? आरबीआई है। क्लियर है सारी चीजें? तो ये आरबीआई के फंक्शंस हैं जो आपसे पूछ लेता है, तो इन सब चीजों का भी आप ध्यान रखेंगे कि आरबीआई सेंट्रल बैंक है, यानी केंद्रीय बैंक है, बैंकों का बैंक है, सरकार का बैंक है, करेंसी को इशू करने वाला है, lender of the last resort है, मतलब अंतिम करदाता भी कौन है? आपका आरबीआई है। क्लियर है कि नहीं? ठीक है ना बेटा? आरबीआई बिल्कुल गवर्नमेंट के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। गवर्नमेंट का ही, गवर्नमेंट का ही बैंक है। जब गवर्नमेंट का बैंक है तो फिर वो क्या, कौन सी बात होगी? सरकारी बैंक है और आरबीआई जो है पूरा सरकारी बैंक है और केंद्रीय बैंक है, सभी सरकारी, सभी देखो अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों में ऐसा नहीं कि सिर्फ सरकारी बैंक आएंगे, उसमें प्राइवेट बैंक भी आएंगे। बस अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों की क्या एलिजिबिलिटी है, क्या क्राइटेरिया है कि आरबीआई एक्ट 1934 के अनुसूची दो में, मतलब schedule two of the RBI act 1934 में जो भी बैंक आ रहा है, चाहे फिर वो प्राइवेट हो चाहे फिर वो गवर्नमेंट बैंक हो, वो क्या कहलाएगा? Scheduled commercial bank. और यदि शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक कहलाएगा तो आरबीआई के अंडर आएगा। क्लियर है बात, समझ में आ रही है? अब देखो बहुत आसान तरीके से समझना, आरबीआई को कोई पापा वापा नहीं बोलते हैं, आरबीआई को हमने दादाजी बनाया है, ठीक है ना। आरबीआई को हमने क्या बनाया है? दादाजी बनाया है, ठीक है ना। बस सारी चीजें आ रही हैं, योग्यता बस ध्यान से देखेंगे, आराम आराम से समझेंगे, मजे लेके समझेंगे। और यहां हमने किसको रखा है? बैंक। और जब मैं बोलूंगा बैंक तो क्या समझोगे? शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक, यानी अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक। बैंकों को बनाया पापा, और पब्लिक है ये सब जानती है, लेकिन जब मन करे तब पैसा मांगती है, किससे? बैंकों से। इसलिए इनको हमने बच्चा बना दिया है, ठीक है। बच्चे को जब भी चॉकलेट की ज़रूरत होती है किससे मांगते हैं? पापा जी से मांगते हैं। फिर पापा जी के पास रहता है तो ठीक है, और नहीं रहता है तो किससे मांग के देते हैं? दादाजी से। अब ये मत बोलना सर हम तो दादाजी से भी ले लेते हैं, यहाँ दादाजी से मिलने वाला है नहीं। आ रही बात समझ में? हाँ आरबीआई, हाँ देखो बेटा, नोट जो कॉइन्स है ना, कॉइन्स उसको भी कौन छापता है? इसको, उसको मतलब उसके लिए टकसाल होती है अलग अलग, उसको भी आरबीआई बनाता है। कॉइन्स को भी क्या छापता तो नहीं बोलेंगे, कॉइन्स का निर्माण कह लो, वो भी आरबीआई करता है। बस एक चीज याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट चीज आपने पूछी, एक चीज बता रहा हूं, एक रुपए का जो नोट है, एक रुपए का जो नोट है, बस उसको कौन छापता है? वित्त मंत्रालय। और याद रखना ये अधिकारी, प्रशासनिक अधिकारी की ये वैल्यू है कि एक रुपए के नोट पे वित्त मंत्री का साइन नहीं रहता है, एक रुपए के नोट पे भारत के वित्त सचिव का साइन रहता है, यानी फाइनेंशियल सेक्रेटरी का साइन रहता है, जो यूपीएससी की परीक्षा करके अपने बहुत जल्दी आईएएस ऑफिसर बन गया रहता है, ठीक है ना। 22 साल 23 साल की उम्र में जो वित्त, जो यूपीएससी क्रैक कर लेते हैं, जो आईएएस ऑफिसर बन जाते हैं, वो बड़े पदों पर जाते हैं। और सेंट्रल गवर्नमेंट में बहुत बड़ा पद होता है सचिव का, अलग अलग सबसे बड़ा पद क्या होता है? कैबिनेट सेक्रेटरी का, जैसे राज्य में होता है चीफ सेक्रेटरी का, वैसी फाइनेंशियल मतलब वित्त मंत्रालय के अंतर्गत सेक्रेटरी लेवल पे, यानी प्रशासनिक लेवल, वित्त मंत्री हो, वित्त मंत्री तो है ही, लेकिन प्रशासनिक लेवल पे सबसे बड़ी पोस्ट क्या है? वित्त सचिव की। तो याद रखना, एक रुपए के नोट पे ये प्रशासनिक अधिकारियों की क्षमता है कि एक रुपए के नोट पे उस व्यक्ति की के साइन होते हैं जिसने आपके जैसे कभी यूपीएससी की या पीएससी की तैयारी की थी और आज वो वित्त सचिव के रूप में एक रुपए के नोट पे साइन करता है। ये पावर है एक प्रशासनिक अधिकारी की और इसीलिए आपको खूब ज़्यादा मेहनत करनी है किसी भी पद पे आगे जाने के लिए। तो याद रखना, एक रुपए के नोट के अलावा सारे नोट, सारे सिक्के आरबीआई छापेगी। एक रुपए का नोट वित्त मंत्रालय के अंतर्गत छपेगा और वित्त मंत्रालय के अंतर्गत छपेगा तो वित्त मंत्रालय के वित्त मंत्रालय के मंत्री का साइन नहीं होगा, वित्त सचिव का साइन होगा। किसका साइन होगा? वित्त सचिव, फाइनेंशियल सेक्रेटरी का। एक रुपए का नोट कभी बंद नहीं हुआ है, कहां सुन लिए? देखो यार, हाँ दिखाई क्यों नहीं था मैं बताता हूं आपको। अभी हमने फिस्कल पॉलिसी में पढ़ा था, इसलिए पहले फिस्कल पॉलिसी पढ़ाया था। घाटा होता है तो सरकार को जो घाटा होता है उस घाटे के लिए वो क्या करती है? घाटे का वित्तीयन, जिसको अपन हीनार्थ प्रबंधन भी कहते हैं। अरे सिंपल भाषा में समझो कि आपको घाटा हो गया है तो आपको पैसे की जरूरत है, तो आप तो आरबीआई से पैसा मांगोगे, लेकिन सरकार क्या करती है? डेफिसिट फाइनेंसिंग के लिए, घाटे की वित्त व्यवस्था के लिए एक रुपए का नोट छापती है। तो जब यह भी क्वेश्चन आता है, इसलिए मार्केट में ज़्यादा एक रुपए का नोट नहीं दिखाई देता, किसी किसी के पर्स में आपको एक रुपए का नोट दिखाई दे देगा, संभाल के रखते हैं, ये पाए रहे हैं, मोर दादा दे रही, मोर पापा दे रही, आजकल नहीं दिखाई दे, ठीक है ना। तो एक रुपए का नोट जो है आपको लोगों के पर्स में दिखाई देगा, ठीक है ना। तो एक रुपये, हाँ मेरे पास है, तो क्या एक रुपये का नोट आपके पास है? <laughs> चलिए अच्छी बात है। इसका डेफिसिट फाइनेंसिंग के लिए, हीनार्थ प्रबंधन के लिए, घाटे की वित्त व्यवस्था के लिए, कहने का मतलब अपने घाटे के, राजकोषीय घाटे को पूरा करने के लिए सरकार छापती है, वित्त मंत्रालय के अंतर्गत छपता है और साइन किसका रहता है? वित्त मंत्री का नहीं हो तो पांच साल में बदलता जाएगा, वित्त सचिव का, क्योंकि वित्त सचिव एक परमानेंट पोस्ट है। आ रही बात समझ में? फाइनेंस मिनिस्टर कल है कल नहीं, ठीक, क्लियर है कि नहीं? सभी को समझ में आ रहा है? तो बहुत बढ़िया प्रश्न पूछा आपने। अब देखेंगे बेटा, रिजर्व बैंक है दादाजी, बैंक यानी अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक, दोबारा नहीं बोलूंगा, बैंक मतलब समझ जाना क्या, अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक मतलब क्या, अनुसूची दो आरबीआई एक्ट 1934 की, जिसमें जो वर्ण को वर्णित है वो अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक कहलाएंगे। हाँ, प्राइवेट भी आएगा, गवर्नमेंट भी आएगा, सबका सब आएगा, ठीक है ना। क्यों नहीं आएगा भाई? देखो अब ये है दादाजी आरबीआई, दादाजी किसको पैसा देते हैं? पिताजी को, और हमको पैसे की जरूरत रहती है तो हम किससे मांगते हैं? आरबीआई से। अब बहुत ध्यान से सुनना, जो पैसा पब्लिक के हाथ में आता है, जो पैसा कस्टमर के हाथ में आता है, वही असली पैसा कहलाएगा। अरे हाँ या ना भाई, जो पैसा बैंकों के पास है उसको हम देख पा रहे हैं क्या? वो हमारे पास है क्या? जो पैसा हमारे पास है जिसको हमने बैंक के माध्यम से लिया है, देखो हम दो आदमी से पैसा ले सकते हैं, दो दो लोगों से पैसा ले सकते हैं। एक तो हम बैंक से पैसा ले सकते हैं, ठीक है ना, मतलब प्रणाली के अंतर्गत, बैंकिंग प्रणाली के अंतर्गत हम बैंकों से पैसा ले सकते हैं और सरकार से पैसा ले सकते हैं। जैसे सरकार हमारे खाते में डाल रही है, क्या किस्त डाल रही है, छः छः हज़ार का किस्त डाल रही है, राजीव गांधी किसान न्याय योजना, प्रधानमंत्री किसान न्याय न्याय योजना, इसके अंतर्गत सरकार हमारे खाते में पैसा डाल रही है। तो डायरेक्ट डाल रही है क्या? नहीं, सरकार भी किसके थ्रू डाल रही है? बैंकों के थ्रू डाल रही है। मान लीजिए आपका एसबीआई में खाता है तो आपके एसबीआई खाते में पैसा डालेगी तो सरकार का जो अकाउंट होगा, सरकार का अकाउंट है हर बैंक में, तो सरकार का जो एसबीआई अकाउंट होगा वहां से दो छः हज़ार रुपये कट जाएगा आपका, दो दो हज़ार रुपये तीन किस्त में, ठीक है ना। तो सरकार से पैसा ले सकते हैं हम और बैंक से पैसा ले सकते हैं, लेकिन याद रखना हम आरबीआई से पैसा नहीं ले सकते, ठीक है ना। इसलिए यहां नहीं लिखा हूं आरबीआई लोगों का बैंक नहीं लिखा हूं मैं, ठीक है ना। इसलिए आरबीआई लोगों का बैंक नहीं है, याद रखना, आरबीआई सिर्फ बैंकों का बैंक है। यदि आपको पैसा चाहिए तो दादाजी नहीं देंगे, दादाजी ऊपर में रहते हैं यानी मुंबई में रहते हैं, और आपको चाहिए तो आपके घर के पास छोटा छोटा बैंक खुला हुआ है, एसबीआई का ब्रांच है, पीएनबी का ब्रांच है, हर जिले में हर ग्राम में भी एसबीआई खुला हुआ है आज के समय में, ठीक है ना। और कुछ ग्रामीण बैंक भी काम कर रहे हैं, किसके अंतर्गत काम कर रहे हैं? एसबीआई के अंतर्गत काम कर रहे हैं। पीएससी में क्वेश्चन आया था क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक किसके अंतर्गत काम करते हैं, तो एसबीआई के अंतर्गत काम करते हैं, ठीक है ना। क्लियर है सभी को? तो देखो यहां से बेटा आप समझना बात को कि आपको पैसा चाहिए, यानी पब्लिक को पैसा चाहिए, कस्टमर को पैसा चाहिए। जो पैसा पब्लिक या कस्टमर के हाथ में आएगा वही तो बाजार में जाएगा, अरे वही तो मार्केट में जाएगा, और जो पैसा मार्केट में जाएगा वही तो तरलता बढ़ाएगा। तो एक नया शब्द हमको सुनने को मिल रहा है, क्या? तरलता, जिसको हम क्या कहते हैं? लिक्विडिटी बोलते हैं ना। तेरे ऊपर पैसा पानी की तरह बहा दिया, दो साल Bilaspur में रही, क्या तैयारी की, प्री तक नहीं निकला तेरा। पिताजी ऐसे बोलते हैं, ठीक है ना। पैसा पानी की तरह बहाने का मतलब क्या है बेटा? पैसा पानी की तरह बहाने का मतलब है कि पैसा तो तरल है, जितना डिमांड करोगे उतना खर्चा होगा, तो पैसे की लिक्विडिटी बढ़ जाएगी। जब आपके हाथ में पैसा ज्यादा है तो पैसे की तरलता बढ़ जाएगी। पैसा पैसा ज्यादा है तभी तो हाथ पानी की तरह बहाओगे, नहीं तो कैसे बहाओगे, ठीक है ना। तो पैसे ज्यादा आता है मार्केट में, यदि मनी सप्लाई बढ़ जाती है मार्केट में तो उसको बोलते हैं तरलता का बढ़ जाना या लिक्विडिटी का बढ़ जाना। क्लियर है कि नहीं? और यदि पापा ने आपको डांटा, इस बार तेरा प्री नहीं निकला, तेरे को पैसा नहीं मिलेगा, एक महीने का पैसा नहीं दिया आपको, एक महीने का पैसा नहीं दिए तो तरलता सुखा गए, लिक्विडिटी क्या हो गई, कम हो गई। बोले जितना पैसा है उसी में चला। बोले पापा मैं तो पहले ही उधारी लेकर रखा हूँ बगल वाले से कि प्री निकलेगा तो पार्टी करूंगा, अब नहीं निकला तो भी पार्टी करना है, पैसा है ही नहीं है। फिर उधारी लोगे, क्योंकि अगले महीने से पिताजी तो पिताजी हैं बेटा, बैंक तो बैंक है, जब भी पैसे की जरूरत पड़ेगी तो आपको पैसा तो मिलना ही मिलना है, ठीक है ना। तो बात समझना कि जब भी बैंक से पैसा जाता है पब्लिक के हाथ में, कस्टमर के हाथ में, यानी मार्केट में पैसा जाता है, और जब भी मार्केट में पैसा जाता है तो लिक्विडिटी बढ़ जाती है, तरलता बढ़ जाती है। आ रही बात समझ में? क्लियर है कि नहीं? और जब पैसा नहीं मिलता है, जब पापा पैसा खींच लेते हैं, पीटी नहीं निकला, अगले बार निकालेगा तब दूंगा, तो पैसा खींच लिए मतलब पैसा लिक्विडिटी क्या कर लिए बेटा, कम कर लिए। आ रही बात समझ में? ठीक है ना।
कोई हाथ वाथ का मैल नहीं बेटा, हाथ का मैल रहता तो मैं डेली झर रहा था, बहुत सारा निकलता, ठीक है ना। मेहनत से पैसा कमाया जाता है, ठीक है ना। ध्यान से सुनो आप, यहाँ आरबीआई दादाजी हैं, ठीक है, बैंक पापा जी हैं और पब्लिक क्या है, कस्टमर। अब एकदम ध्यान से सुनना, ये देखो जब भी पब्लिक या कस्टमर को पैसे की जरूरत पड़ेगी सीधा बैंक से लेगा। जो पब्लिक के हाथ में पैसा आया, जिससे लिक्विडिटी बढ़ी, जिससे तरलता बढ़ी, उसी को हम असली पैसा मानेंगे कि नहीं मानेंगे? तो याद रखना इसी को हम असली साख मानेंगे। इसी को हम असली क्या मानेंगे? साख मानेंगे, यानी इसी को हम असली क्रेडिट मानेंगे। जो क्रेडिट आरबीआई और बैंक के बीच में चल रहा है उससे हमको क्या मतलब, जो हमारे हाथ में आया वही असली क्रेडिट है, वही असली पैसा है। इसलिए साख का निर्माण बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, याद रखना। साख का निर्माण यानी क्रेडिट क्रिएशन। क्रेडिट क्रिएशन हम तभी मांगे, मानेंगे जब हमारे हाथ में पैसा आएगा। इसलिए क्रेडिट क्रिएशन कौन करता है? तो अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक करते हैं, ठीक है ना। The scheduled commercial bank can only do credit creation. RBI नहीं कर सकता क्रेडिट क्रिएशन। आरबीआई पैसा जरूर छाप रहा है, मुद्रा का निर्गमन जरूर कर रहा है, नासिक और देवास में पैसा जरूर छाप रहा है, लेकिन उसको हम नहीं मानेंगे क्योंकि हमको नहीं दे रहा है। ये पब्लिक है, ये सब जानती है। तो जब पब्लिक जब सब चीज जानती है तो पब्लिक सिर्फ उसी पैसे को साख मानती है जिसको कौन दिया है, पापा जी दिए हैं, दादाजी दे ही नहीं रहे, तो हम क्यों माने, ठीक है ना। तो साख का निर्माण यानी क्रेडिट का क्रिएशन कौन कर सकते हैं बेटा, याद रखना, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक यानी अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक। आ रही बात समझ में? बहुत बढ़िया तरीके से समझ रहे हैं आप सभी के सभी। और अब देखिए, लेकिन भले ही पैसा पापा जी दे रहे हैं, लेकिन मेन कंट्रोल किसका है? दादाजी का है। आ, दादाजी ने कंट्रोल करके रखा है पापा जी को, तभी पापा जी भी आज आपको डांट पा रहे हैं, नहीं तो आप हाथ से निकल गए रहते। और इसलिए साख का निर्माण तो नहीं कर सकते, लेकिन साख का नियंत्रण कौन करता है बेटा? तो साख का नियंत्रण करता है आरबीआई। और इसको इंग्लिश में बोलते हैं, इंग्लिश में क्रेडिट कंट्रोल। क्या बोलते हैं? Credit control. तो RBI does the credit control, scheduled commercial bank does the credit creation. RBI साख का नियंत्रण करता है दादाजी के रूप में, और अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक साख का निर्माण करते हैं, यानी हमारे हाथ में पैसा देते हैं, और इसी को हम क्या कहते हैं? साख का निर्माण, ठीक है ना, यानी क्रेडिट का क्रिएशन। तो याद रखना, साख का नियंत्रण कौन करेगा? पापा नहीं कर सकते, दादाजी करेंगे, आरबीआई करेगा। तो आरबीआई साख का नियंत्रण करता है, लेकिन दादाजी साख का निर्माण नहीं कर सकते। साख का निर्माण कौन करेगा? बैंक। और कौन से बैंक? तो अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक।
क्लियर है? क्लियर है यहाँ तक सभी को? बहुत बढ़िया तरीके से आप समझ पा रहे हैं, ठीक है ना? बहुत बढ़िया तरीके से आप समझ पा रहे हैं, ठीक है। बहुत बढ़िया आप शेयर करते हैं COCO के कंटेंट को, हमको भी अच्छा लगता है जब आप शेयर करते हैं इस क्वालिटी कंटेंट को, और हमको भी अच्छा लगता है जब हम हम आपको इस आसान तरीके से कॉन्सेप्ट को समझाने का प्रयास करते हैं और वहाँ आपके कमेंट आते हैं तो हमको लगता है कि हम अपनी चीज़ को समझा पा रहे हैं। बेटा हमारी ताकत कहाँ से है? तो हमारी ताकत सिर्फ और सिर्फ आप ही से है और आपके कमेंट से है। लेकिन ध्यान से सुनना, साख नियंत्रण के लिए दादाजी को क्या चाहिए? दादाजी को चाहिए छड़ी। <laughs> दादाजी को क्या चाहिए? छड़ी। एक पुरानी छड़ी और एक नई छड़ी, ठीक है ना। याद रखना, दादाजी को नियंत्रित करना है पापा जी को तो क्या चाहिए? छड़ी। यदि दादाजी ने नियंत्रित किया था पापा जी को तभी तो पापा जी आपको नियंत्रित करेंगे। तो उस छड़ी को क्या बोल सकते हैं और? उपकरण, ठीक है। छड़ी को क्या बोल सकते हैं? उपकरण। तो साख नियंत्रण के लिए यानी कंट्रोल के लिए उपकरण रहेंगे, यानी दो टाइप की छड़ी रहेगी। तो दो टाइप की छड़ी में एक पुरानी छड़ी जो दादाजी को उनके पिताजी ने दी थी और एक नई छड़ी जो न उन्होंने अपने बेटे के लिए ली थी। तो दो टाइप की चीजें हैं, दो टाइप की छड़ियां हैं, दो टाइप के उपकरण हैं। इसको अंग्रेजी में बोलते हैं ट्रेडिशनल टूल्स, ठीक है ना, पारंपरिक उपकरण, और इसको बोलते हैं न्यू टूल्स, ठीक है ना, पुरानी छड़ी और नई छड़ी, ठीक है ना। पुरानी छड़ी या और नई छड़ी, दर्द तो आएगा ही चाहे कोई भी पड़ी, ठीक। तो दर्द तो आएगा ही, साख का नियंत्रण होगा, दादाजी नियंत्रण कर रहे हैं। और आरबीआई साख नियंत्रण के लिए बेटा दो टाइप के उपकरणों का प्रयोग करता है, एक तो पारंपरिक उपकरणों का प्रयोग करता है और एक तो नवीन उपकरणों का प्रयोग करता है। क्लियर है आप सभी को यहाँ तक, ठीक है ना। रनिंग नोट्स बनाते जा रहे हैं साथ ही साथ में। चलिए तो देखेंगे पारंपरिक उपकरण के अंतर्गत दो टाइप की चीजें हैं, ठीक। मतलब जो पुरानी छड़ी है दो तरीके से काम करेगी, ठीक। बोले देख, यदि तू मेरी बात ध्यान से समझ गया, मतलब बोलने से समझ गया, तो छड़ी चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मात्रा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, खाली गुण से ही काम चल जाएगा, खाली क्वालिटी से ही काम चल जाएगा। तो यदि तो इस छड़ी की क्वालिटी समझ पा रहा है, यदि तो इसकी इसकी ये पुराना बांस का जो लकड़ी रहती थी उसको तेल पिलाते थे पुराने लोग, ठीक है ना। तो बोले यदि तो इसकी क्वालिटी समझ रहा है तो यहीं से समझ जा, यहीं से नियंत्रित हो जा, नहीं तो मात्रात्मक उपाय अपनाऊंगा, क्वांटिटेटिव टूल अपनाऊंगा और फिर मैं तेरे को बताऊंगा कि होता क्या है। तो याद रखना, सबसे पहले हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, मात्रात्मक टूल्स यानी क्वांटिटेटिव टूल्स, ठीक है। और दूसरा क्या है, क्वालिटेटिव टूल्स। दूसरा क्या है, क्वालिटेटिव टूल्स, ठीक है ना।
अरे टीम से निवेदन है कि यदि कोई देख रहे होंगे तो कोई पानी की बोतल दे देंगे, आज लाना भूल गया हूँ, ठीक। चलिए, मात्रात्मक उपाय और गुणात्मक उपाय क्लियर है आप सभी को? तो मात्रात्मक उपाय के अंतर्गत क्वांटिटेटिव टूल्स और गुणात्मक उपाय के अंतर्गत क्वालिटेटिव टूल्स, क्लियर है आप सभी को यहाँ तक? अब देखना बेटा, बहुत ध्यान से सुनना, ठीक। यहाँ पे दो तीन चीज मैं लिख रहा हूँ। पहला क्या लिख रहा हूँ? बैंक दर, ठीक है। पहला क्या लिख रहा हूँ? बैंक दर। एकदम तनाव नहीं लेना है, एकदम आराम से समझ में आएगा। पहला क्या लिख रहा हूँ? बैंक दर, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद मैं लिख रहा हूँ एल ए एफ यानी लिक्विडिटी, मतलब हिंदी में तरलता एडजस्टमेंट फैसिलिटी, यानी तरलता नियंत्रण उपाय, ठीक है ना। तरलता को नियंत्रित करने के लिए कौन-कौन से उपाय हैं, ठीक है। तो इसमें अब आपने सुना होगा दो नाम, पहला क्या? रेपो दर और दूसरा रिवर्स रेपो दर, ठीक है। पहला तो क्या हो जाएगा? रेपो दर, और दूसरा क्या हो जाएगा? रिवर्स रेपो दर, ठीक। पहला रेपो दर, दूसरा रिवर्स रेपो दर, ठीक है ना। ये दोनों को मैं किसके अंतर्गत ले रहा हूं? तरलता नियंत्रण उपाय के अंतर्गत ले रहा हूं, यानी किसमें लिया हूं? हाँ, किसमें ले रहा हूं मैं आपको? एल ए एफ यानी लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के अंतर्गत ले रहा हूं, तरलता नियंत्रण उपाय के अंतर्गत मैं ले रहा हूं। यहां मैं एक चीज और लिख रहा हूं, याद रखना, मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी। ये सब चीज़ एकदम बढ़िया तरीके से समझ में आएगा, एकदम तनाव लेने की जरूरत नहीं है, आज ही की क्लास में हम समझेंगे, ठीक है ना। तीसरे नंबर पे ओपन मार्केट ऑपरेशन, जिसको हम क्या बोलते हैं? खुले बाजार की क्रियाएं, ठीक है ना। साथ साथ में रनिंग नोट्स बनाते जाना। बैंक दर हो गया, ठीक है, तरलता नियंत्रण के उपाय हो गए, उसमें रेपो दर, रिवर्स रेपो दर और मार्जिनिंग स्टैंडिंग फैसिलिटी, ठीक। उसके बाद ओपन मार्केट ऑपरेशन यानी खुले बाजार की क्रियाएं, और लास्ट में जो आएगा उसको अपन क्या बोलते हैं, तो उसको बोलते हैं अपन सांविधिक कोष उपाय। इंग्लिश में बढ़िया है स्टैट्यूटरी रिजर्व रिक्वायरमेंट, ठीक है ना। स्टैट्यूटरी मतलब, स्टैट्यूटरी कहने का मतलब सीधा सीधा है जो कानून से पारित हो, ठीक है ना। कोष मतलब पैसा, तो कानून से पारित करके कोष में कुछ बदलाव होगा तो क्या हो जाएगा? सांविधिक कोष उपाय। एकदम आराम से समझ में आएगा। इसके अंतर्गत दो गुल्लक आएंगे, एक गुल्लक है एस एल आर, एक गुल्लक है सी आर आर, दो गुल्लक आएंगे, ठीक है ना। क्लियर है आप सभी को? दो गुल्लक आएंगे, एस एल आर और सी आर आर, ठीक। अब ये तो हो गया क्या? मात्रात्मक उपाय, मतलब ये मात्रा वाली छड़ी हो गई, मतलब जहां छड़ी घूमी वहां मात्रा ऊपर नीचे हुई और तुरंत मात्रा यदि चेंज हो जाएगी तो तुरंत बदलाव दिखने लगेगा। वहां पे आपको छड़ी पड़ेगी तो आपके अंदर बदलाव दिखेगा, और यहां पे छड़ी पड़ेगी तो इकोनॉमी के अंदर बदलाव दिखेगा। यानी अर्थव्यवस्था के अंदर बदलाव दिखाई देगा, ठीक है ना। इसको बोलते हैं बेटा स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, एकदम मत डरना। और इसको बोलते हैं कैश रिजर्व रेशियो, ठीक है ना, सांविधिक तरलता अनुपात और नगद कोष अनुपात, ठीक है ना। शुरू शुरू में बोलेंगे सर चक्कर आ रहा है, क्या क्या बोल रहे हो, इसलिए आपको मैं बाद में समझा रहा हूँ। ये सारी चीज़ें बहुत आसान तरीके से समझ में आएंगी बेटा। ये दोनों गुल्लक है, याद रखना, ठीक है ना। ये क्या है, दोनों गुल्लक हैं। और नवीन उपकरण, नवीन उपकरण के अंतर्गत आपको तीन चार चीजें दिखाई देंगी और वो नवीन उपकरण आपको समझाने आएंगे कौन? नवीन उपकरण आपको कौन समझाने आएंगे? श्री राम समझाने आएंगे। तो जब श्री राम समझाने आ रहे हैं तो मैं क्यों समझाऊं, कहने का मतलब हम धीरे से आएंगे उस चीज़ पे। गुणात्मक उपाय के अंतर्गत क्या है, बिना लाठी पड़े यदि सीख गए तो क्या क्या है, वो सारी चीज़ें हम देखेंगे। उसके अंतर्गत एक क्या आता है, चयनात्मक साख स्वतंत्रता यानी सिलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल, ठीक है ना। ये छड़ी में अलग अलग क्या लिखा हुआ है, हाँ छड़ी में मत, हाँ, सारा सारा चीज समझ में, अभी तो पढ़ाया ही नहीं हूँ यार, अभी तो नाम लिखा हूँ, मात्रात्मक बदलाव कुछ नहीं बताया हूँ, है ना, बस नाम दिखा रहा हूँ अभी, बस नाम को देखो। बैंक दर, रेपो दर, रिवर्स रेपो दर, एक सोटी पड़ा तो बैंक दर, सॉरी एक सोटी पड़ा तो रेपो दर, दो सोटी पड़ा तो बैंक दर, और ज़्यादा पड़ा तो खुला <laughs> खुले बाजार की नीतियाँ चल रही तो खुली पिटाई चल रही, ठीक है ना। और उसके बाद क्या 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 आएगा, सांविधिक कोष, संविधिक कोष अनुपात, सांविधिक तरलता अनुपात और नगद कोष अनुपात, ये सब मात्रात्मक उपाय। बस अभी नाम बता रहा हूं और कुछ नहीं। इसके अंतर्गत क्या क्या आएगा, सिलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल, ठीक है, और उसके बाद आएगा राशनिंग ऑफ क्रेडिट यानी साख की राशनिंग, उसके बाद क्या आएगा आपका मॉरल सुएशन यानी नैतिक दबाव, और फिर डायरेक्ट एक्शन यानी प्रत्यक्ष कार्रवाई। ये सारी कार्रवाई अपन देखेंगे, प्रत्यक्ष कार्रवाई होगी फिर गुण में, ठीक है ना। तो सबसे पहले आप मेरी बात समझना कि मात्रात्मक उपाय के अंतर्गत बैंक दर और रिवर्स रेपो दर और रेपो दर, अपन इस पे जा रहे हैं, ठीक। अभी देखो पूरी बिजनेस फैमिली चल रही है बेटा, ठीक है ना, पूरी जो फैमिली चल रही है वो कौन सी फैमिली चल रही है, बिजनेस फैमिली। तो बात को समझना कि ठीक है दादाजी पापा जी सब सही है, लेकिन बिजनेस फैमिली में यदि आप जानते होगे, बिजनेस फैमिली में आपने देखा होगा तो ये देखा होगा कि बिना ब्याज के तो घर वालों से भी पैसा मिलता नहीं है। तो याद रखना आरबीआई, बहुत आसान तरीके से समझना बेटा, एक साथ समझा रहा हूँ, तीन कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ, इसलिए इतना ज़्यादा बिल्डअप किया। आरबीआई बैंकों को पैसा देगा तो ब्याज लेगा, ठीक है, जो भी ब्याज लेगा आरबीआई बैंकों को पैसा देते वक्त उसको अपन क्या बोलेंगे, रेपो दर और बैंक दर। आ रही बात समझ में, ठीक है ना। आरबीआई यानी दादाजी जब भी पापा को पैसा देंगे, पापा को जब भी पैसे की जरूरत पड़ेगी पिताजी को दादाजी से लेंगे, लेकिन बिजनेस फैमिली है बेटा, बिना ब्याज के कोई पैसा नहीं मिलेगा, तो रेपो दर और बैंक दर। कम समय के लिए पैसा लेगा तो रेपो दर, ज़्यादा समय के लिए पैसा लेगा तो बैंक दर। आ रही बात समझ में? तो रेपो दर क्या होता है? रेपो दर वो दर होती है जिस ब्याज दर पे आरबीआई अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों को साख उपलब्ध कराता है।
ठीक है ना। Repo rate is the rate at which RBI makes the credit available for, for scheduled commercial bank. Bank rate बेटा एलएएफ के अंतर्गत, देखो बैंक रेट और एमएसएफ बराबर होता है, लेकिन एलएएफ के अंतर्गत यानी लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के अंतर्गत बैंक रेट नहीं आता है। बैंक रेट का अपना कार्यक्रम चलता है। हालांकि ये सब आपके लिए उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, मतलब कौन सा ये कभी नहीं पूछेगा कि एलएफ, एलएएफ के अंतर्गत कौन कौन सा आता है, लेकिन याद रखना बैंक रेट एलएएफ के अंतर्गत नहीं आता। हालांकि एमएसएफ जो आता है उसके बराबर होता है। ये सब चीज़ अपन समझेंगे। अभी बस इतना समझो कि दादाजी जब पापा जी को पैसा दे रहे हैं तो रेपो दर पे देंगे या बैंक दर पे देंगे। कम समय के लिए तो रेपो दर, ज़्यादा समय के लिए तो बैंक दर। क्लियर है आप सभी को, ठीक है ना। और सर जब बैंक पैसा देंगे किसको, पब्लिक या कस्टमर को, तो उस रेट को क्या कहेंगे? जब पापा जी से हम पैसा लेंगे तो आपको पापा जी किस रेट पे देंगे? बेस रेट पे देंगे। तो जब बैंक पैसा देता है किसको, पब्लिक को, तो वो क्या कहलाता है? बेस रेट कहलाता है। क्या कहलाता है? बेस रेट कहलाता है। आ रही बात समझ में यहाँ तक, ठीक है ना। तो बहुत आसान तरीके से हमने समझ लिया कि रेपो दर वो दर है जिस ब्याज दर पर आरबीआई बैंकों को पैसा उपलब्ध कराता है, कम समय के लिए है, इसलिए रेपो दर को अल्पकालिक ऋण भी कहते हैं। क्या कहते हैं? अल्पकालिक ऋण कहते हैं, ठीक है ना। और बैंक दर ज्यादा समय के लिए, इसलिए बैंक दर को क्या बोलते हैं अपन? दीर्घकालिक ऋण भी कहते हैं। क्या कहते हैं? दीर्घकालिक ऋण। कम समय के लिए तो short term loan repo rate को बोलेंगे, और ज्यादा समय के लिए इसलिए लॉन्ग टर्म लोन किसको बोलेंगे? बैंक रेट को बोलेंगे। वेरी गुड, समझ में आ रही सारी चीजें बहुत बढ़िया तरीके से। बेस रेट वो रेट होता है जिस पर बैंक किसको पैसा देते हैं? पब्लिक को पैसा देते हैं। तो सर आपने यहाँ पे दो तीन चीजें हमको समझा दी। पहली तो चीज समझा दी रेपो दर क्या होता है, दूसरी चीज समझा दी बैंक दर क्या होता है। सर रिवर्स रेपो दर को क्यों छोड़ दिया? अरे बिल्कुल नहीं छोड़ा है, अभी समझाता हूँ। कई बार क्या होता है, पापा के पास ज़्यादा पैसा आ जाता है, तो पापा के पास ज़्यादा पैसा आ जाता है तो पता है ये लड़का तो देख लेगा तो पैसा मांग लेगा। तो पापा जी क्या करते हैं, पापा जी जो है दादाजी के पास उस पैसे को रखवा देते हैं, ठीक है ना। तो जो पैसा रखवाता है बैंक किसके पास? आरबीआई के पास में, और उस पे जब भाई दादाजी के पास पैसा रखवा रहा है तो आप खुद बताओ, यदि आप कहीं पे पैसा रखवाओगे तो तभी ना रखवाओगे जब आपको उसका कुछ ब्याज मिलेगा, ठीक है। तो इस क्यों ब्याज मिलेगा? क्योंकि दादाजी जो है उस पैसे को कहीं भी यूज कर सकते हैं। पापा बोले भैया बेटा ले लेगा, कस्टमर मांग लेगा, ज़्यादा पैसा आ गया है मेरे पास में, उस पैसे को आप रख लो। बोले ठीक है रख दे, ला रख देता हूँ पैसा तेरा। बोले लेकिन पैसा रखूंगा तो क्या लूंगा? ब्याज लूंगा। अच्छा, बोले क्या लेगा? बोले आप रेपो लेते थे ना, मैं क्या लूंगा? रिवर्स रेपो लूंगा, ठीक है ना। मैं क्या लूंगा? Reverse repo. तो रिवर्स रेपो दर वो ब्याज दर है जो आरबीआई किसको देता है? अपने बच्चों को देता है, यानी बैंकों को देता है, यदि वो उसके पास अपना पैसा रखवाते हैं तो। क्लियर है कि नहीं? ये दोनों शॉर्ट टर्म है, यानी ला-, कम समय के लिए, रेपो दर या रिवर्स रेपो दर, ठीक है ना। मान लो बैंकों को बहुत ज़्यादा पैसा चाहिए, खूब ज़्यादा पैसा चाहिए, खूब सारा पैसा आ गया, फटाफट आरबीआई को दिए, है ना। और रेपो दर जो होता है वो कितने कितने दिन के लिए रहता है? सात दिन के लिए, चौदह दिन के लिए, इक्कीस दिन के लिए या अट्ठाईस दिन के लिए।
सात, चौदह, इक्कीस या अट्ठाईस, मतलब शॉर्ट टर्म के लिए रहता है कि भैया इतने दिन में आप पैसा क्या कर दोगे, वापस कर दोगे। क्लियर है कि नहीं सारी चीज़ें? ठीक है ना, बहुत बढ़िया तरीके से आप समझ पा रहे होंगे इन सारी चीज़ों को। और इसलिए अब हमने तीन चीज़ें कंप्लीट कर ली हैं, एक तो बैंक दर हो गया, एक रेपो दर हो गया, एक रिवर्स रेपो दर हो गया। बस अभी तो समझ रहे हैं ये क्या क्या है, उसके बाद उसको यूज़ कैसे करना है वो कौन समझाएगा? हाँ बिल्कुल, मैंने तो कहा रेपो और रिवर्स रेपो दोनों शॉर्ट टर्म रहता है, बैंक दर जो है वो लॉन्ग टर्म रहता है, इसलिए उसको लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी के अंतर्गत नहीं लेते हैं, ठीक है ना। उसके बाद जो एक एमएसएफ आ रहा है, एमएसएफ आपको एसएलआर समझाएगा, तो जो पहले एसएलआर को समझेंगे उसके बाद क्या समझेंगे, एमएसएफ। अब सबसे बड़ी जो बात आ रही है, सबसे बड़ा जो कॉन्सेप्ट आ रहा है, जो सारे टीचर और सारे स्टूडेंट जिसको छोड़ देते हैं, उसको हम कहते हैं ओपन मार्केट ऑपरेशन। अब देखो बेटा, कोई भी चीज बिना कोई चीज गिरवी रखे लेन देन नहीं होता है, ठीक है ना। यदि पापा जी यानी आरबीआई बैंकों को पैसा दे रहे हैं और बैंक आरबीआई के पास पैसा रखवा रहे हैं, तो उतने पैसे का कुछ ना कुछ गिरवी जरूर रखवाएंगे, और जो चीज गिरवी रखवाते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको हम लोग बोलते हैं गवर्नमेंट सिक्योरिटी, यानी सरकारी प्रतिभूति, ठीक है ना। आ रही बात समझ में? भाई सरकार को पैसा चाहिए तो सरकार क्या करती है, एक ऐसा छापती है, बोले एक हजार करोड़ आरबीआई को दे दी। ये एक हजार करोड़ की क्या हो गई, सिक्योरिटी हो गई, यानी सरकार सिक्योरिटी दे रही है कि एक हजार करोड़ रुपए तुम्हारे पास सिक्योर्ड हैं, इस सिक्योरिटी के माध्यम से तुम कोई भी लेन देन कर सकते हो और मेरे को इतना पैसा दो। तो सभी बैंकों के अकाउंट में देखो, ग-, सरकार ही वो है जो किसी से भी पैसा ले सकती है। सरकार चाहे तो आपसे भी पैसा ले सकती है। कैसे भाई? सरकार चाहेगी तो आपसे सब्सिडी का जो पैसा जो आपको सिलेंडर का मिल रहा था उस सब्सिडी के पैसे को वापस ले लेगी। सरकार पब्लिक से भी पैसा ले सकती है, सरकार एसबीआई यानी बैंकों से भी पैसा ले सकती है, और सरकार किससे पैसा ले सकती है? आरबीआई से। तो सरकार का नाम ही सरकार इसलिए पड़ा है क्योंकि सरकार का नियंत्रण सबके ऊपर है। <coughs> आरबीआई का नियंत्रण किसके ऊपर है? खाली बैंकों के ऊपर है। बैंकों का नियंत्रण किसके ऊपर है? खाली हमारे ऊपर, वो भी आर्थिक नियंत्रण। लेकिन जो मुख्य नियंत्रण है, जो राजनीतिक नियंत्रण है, वो किसका है बेटा? राजनीतिक और आर्थिक सरकार का। तो सरकार किसी से भी पैसा ले सकती है, और सरकार जब पैसा लेती है तो बदले में क्या ध-, पकड़ा देती है? सरकारी प्रतिभूति। आपने सुना होगा किसान विकास पत्र। किसान विकास पत्र क्या है बेटा? किसान विकास पत्र एक प्रकार की सरकारी प्रतिभूति ही तो है। आप पोस्ट ऑफिस में जाओगे, आप अपना मान लो आने वाले समय में छोटी-छोटी जो राशि है जो घरेलू बचत से इकट्ठा होता है, याद रखना घरेलू बचत से जो पैसा इकट्ठा होता है, जो हमारी हाउस होल्ड सेविंग से जो पैसा इकट्ठा होता है, वो सबसे ज़्यादा पूंजी बनाता है हमारे देश के अंदर। आ रही बात समझ में? ठीक है ना। तो जो पैसा आपने इकट्ठा किया छोटे-छोटे घरों में, वो लेके जाओगे पोस्ट ऑफिस में, पोस्ट ऑफिस आपको क्या देगा? किसान विकास पत्र। मान लो आपने एक लाख रुपए जमा किया था बेटा, उस एक लाख रुपए का आपको किसान विकास पत्र मिला। पहले ये योजना चल रही थी, ठीक है ना, आजकल भी रनिंग है, कुछ दूसरे फॉर्म में रनिंग है। तो एक लाख रुपए मान लो आपने किसान विकास पत्र खरीदा, तो वो किसान विकास पत्र उस बात की गारंटी है, वो सरकार की वो प्रतिभूति है, वो गवर्नमेंट की वो सिक्योरिटी है जो बोलेगा पांच साल बाद ये एक लाख रुपए का डबल कर दूंगा मैं। कितना कर दूंगा? एक का डबल, हेरा फेरी, यानी एक लाख का कितना कर दूंगा? दो लाख कर दूंगा। आ रही बात समझ में? बॉन्ड उसी को बोलते हैं बेटा, ठीक है ना। बॉन्ड हो गया, किसान विकास पत्र हो गया, ये सब की सब क्या सरकारी प्रतिभूति कहलाएगी। वैसा ही सरकारी प्रतिभूति क्या होती है? एक प्रकार की सिक्योरिटी होती है जो सभी बैंकों के पास होती है, आरबीआई के पास होती है। अब मान लो बैंकों को पैसे की जरूरत पड़ी तो बैंक किससे मांगेगा? आरबीआई से मांगेगा, पापा दादाजी से मांगेंगे। और दादाजी क्या बोलेंगे, कितना चाहिए तेरे को? सौ करोड़ रुपए। तो चल सौ करोड़ रुपए की क्या निकाल, प्रतिभूति निकाल। तो जितना सौ करोड़ रुपए की प्रतिभूति इसके पास होगी जो इसने सरकार से ली थी, भाई जब भी सरकार को पैसे की जरूरत पड़ी होगी तो उसने बैंकों से लिया होगा, तो बैंकों से जब लिया होगा सरकार ने पैसा तो उसके बदले में क्या पकड़ाया होगा? सरकारी प्रतिभूति। अब वही सरकारी प्रतिभूति है ना, चौबीस दिन में पैसा डबल, ठीक है, वही सरकारी प्रतिभूति जमा हो गई है किसके पास में? बैंकों के पास में। उस सरकारी प्रतिभूति को अब आग थोड़ी ना लगाएगा, पैसे की जरूरत पड़ रही है तो उसको किसको दे देगा? आरबीआई को दे देगा। सौ करोड़ रुपए, या मान लो सिंपल सी बात अपन ले, सिंपल सा एग्जांपल समझे, एक करोड़ रुपए, एक करोड़ रुपए की सरकारी प्रतिभूति आरबीआई को दिया, आरबीआई ने उसको एक करोड़ रुपए दे दिया और बोला कि इसके ऊपर मैं क्या लगाऊंगा? रेपो रेट लगाऊंगा। तो याद रखना ये जो रेपो रेट और रिवर्स रेपो रेट में जो लेन देन होता है, जो एक का डबल होता है, वो किसके माध्यम से होता है? सरकारी प्रतिभूतियों के लेन देन के माध्यम से, buying and selling of the government securities, ठीक है ना। इसी को गिरवी रखना समझ सकते हो या आप किसी भी प्रकार की चीज समझ सकते हो, ठीक है। क्लियर है आपको सारी बातें? ठीक। तो यहां पे जो लेन देन हो रहा है और जहां जिस मार्केट में ये लेन देन होता है खुले रूप से, क्योंकि किसका डर है? सरकार आरबीआई है और बैंक है, तो खुले रूप से ये जो कार्यक्रम चल रहा है, जो खरीद बिक्री चल रही है, इसको बोलते हैं अपन खुले बाजार की क्रियाएं। और एक क्वेश्चन आता है इसमें सबसे सेफ मार्केट कौन सा है, तो यहाँ पे गिल्ट एज्ड मार्केट सबसे सेफ है, क्योंकि इसमें मात्र जो है सरकारी प्रतिभूतियों का लेन देन होता है। प्राइवेट बॉन्ड भी होते हैं बेटा, ठीक है, लेकिन प्राइवेट बॉन्ड उतना सेफ नहीं है, उतना सिक्योरिटी नहीं है। जो अलग अलग इंश्योरेंस प्राइवेट कंपनियां हैं जो बोलती हैं हम आपको बॉन्ड भरवा के दे रहे हैं, है ना, आपकी यदि भगवान न करे आपकी मृत्यु हो जाए, है ना, बोले तो आपके परिवार को इतना करोड़ रुपए मिलेगा, तो वो बॉन्ड पे आपको भरोसा नहीं होता है, लेकिन सरकारी बॉन्ड पे आपको भरोसा होता है। तो जो सबसे ज्यादा सेफ मार्केट है वो है बेटा आपका गिल्ट एज्ड मार्केट, ठीक है ना। तो ओपन मार्केट ऑपरेशन के अंतर्गत, खुले बाजार के अंतर्गत, खुले बाजार की क्रियाओं के अंतर्गत क्या होता है, है ना, हर्षद मेहता में क्या हुआ वो बाद में बताऊंगा, ठीक है, लास्ट क्लास में बताऊंगा, ठीक। तो गिल्ट एज्ड मार्केट जो है वो होता है जहां पे सेफ, सबसे सेफ मार्केट है जहां सरकारी प्रतिभूतियों का लेन देन होता है, और इन्हीं लेन देन के माध्यम से पैसा आरबीआई और बैंकों के बीच में ट्रांसफर होता है। अब दो चीज समझना, दो ठो गुल्लक है, एक एसएलआर और एक सीआरआर, ठीक है, एसएलआर और एक सीआरआर, ठीक है। ओएमओ यानी बेटा ओपन मार्केट ऑपरेशन, यानी खुले बाजार, खुला बाजार वो बाजार है जहां सरकारी प्रतिभूतियों का, गवर्नमेंट सिक्योरिटीज का खुले रूप से क्या होता है, लेन देन होता है, ठीक है ना। खुले रूप से लेन देन होता है मतलब आरबीआई को पैसे की जरूरत पड़ रही है तो आरबीआई वो गवर्नमेंट सिक्योरिटी को किसको बेच देगी, बैंकों को बेच देगी। बैंकों को पैसा, पैसे की जरूरत पड़ रही है तो बैंक किसको बेच देंगे, सरकारी प्रतिभूतियां आरबीआई को बेच देंगे। जब बैंक बेचेंगे और जब आरबीआई से पैसा मिलेगा बैंकों को तो आरबीआई रेपो रेट से पैसा ब्याज वसूलेगा, और जब आरबीआई बेचेगी, ठीक है ना, और उसको पैसा मिलेगा यानी बैंक का पैसा अपने पास रखाएगी तो रिवर्स रेपो रेट से पैसा वो वापस से रखवा देगी। आ रही बात समझ में, क्लियर है। अब समझना सांविधिक कोष अनुपात और सीआरआर यानी नगद कोष अनुपात और सांविधिक तरलता अनुपात क्या होता है। दो ठो गुल्लक है, ठीक है। गुल्लक आदमी क्यों रखता है, गुल्लक आदमी रखता है किसके लिए, इमरजेंसी के लिए, ठीक है ना। तो दो गुल्लक है, बहुत ध्यान से सुनना बेटा सबके सब, दो गुल्लक है सीआरआर और एसएलआर। जीवन में नहीं भूलोगे, मेरी गारंटी, कहीं भी ये क्वेश्चन आया कभी नहीं भूलोगे, सीआरआर और एसएलआर, ठीक है। ये दो गुल्लक हैं। हमेशा टेंशन रहता है कि कौन सा गुल्लक बैंक अपने पास रखते हैं और कौन सा गुल्लक बैंक आरबीआई के पास रखते हैं, ठीक है। तो ये डाउट मैं आपका आज अभी के अभी क्लियर कर दे रहा हूं। जैसे ही आप बैंक में घुसोगे, ठीक है ना, देखो गुल्लक आदमी कम रखता है इमरजेंसी के लिए, ठीक है ना। तो बैंक को क्या इमरजेंसी हो सकती है, बैंक को ये इमरजेंसी हो सकती है कि यदि मान लो बहुत सारे लोग एक साथ पैसा लेने आ गए, ठीक है ना, बहुत सारे लोग एक साथ पैसा लेने आ गए बैंकों में, तो बैंक को इसके पब्लिक रन की स्थिति कहलाती है। जब जनता पब्लिक पूरी पागल हो जा रही है, पब्लिक रन की स्थिति आ गई है कि हमको भी पैसा चाहिए, हमको भी पैसा चाहिए, और ऐसे में बैंक तो डूब जाएगा। इसलिए बैंक दो गुल्लक रखते हैं अपने पास में, एक सीआरआर और एसएलआर। जैसे ही आप बैंक के अंदर जाओगे तो आपको एक गार्ड साहब खड़े हुए दिखाई देंगे जिनके हाथ में एक बंदूक रहती है। उस बंदूक का नाम है एसएलआर, यानी सेल्फ लोडिंग राइफल, यानी सेल्फ लोडिंग राइफल। तो हमेशा याद रखना, बैंक के बाहर एक गार्ड खड़े होंगे एसएलआर लेके, यानी सेल्फ लोडिंग राइफल लेके, यानी एसएलआर यानी स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, यानी सांविधिक तरलता अनुपात। बैंक वो गुल्लक है जो बैंक अपने पास रखते हैं, ठीक है ना। और सीआरआर वो गुल्लक है जो बैंक किसके पास रखते हैं, आरबीआई के पास रखते हैं। कभी नहीं भूलोगे बेटा इस चीज को, एकदम ध्यान से सुनना, एकदम मजे के साथ सुनना और एकदम मजा लेके पढ़ना, तभी इकोनॉमी को पढ़ने का आनंद आएगा आपको, ठीक है ना। देशभक्ति गीत में जरूर सुनाऊंगा, याद रखना, ठीक है। तो उसके लिए वेट कीजिए, लेकिन लास्ट में सुनाऊंगा जब आपको पूरी चीजें सब समझ में आ जाएंगी। अभी आपको समझ में आ गया बैंक दर क्या है, रेपो दर क्या है, रिवर्स रेपो दर क्या है, एसएलआर क्या है, सीआरआर क्या है। एक चीज मैंने छोड़ दिया था क्या, एमएसएफ। अब देखो याद रखना कि जितना बैंक का सिक्योरिटी है सारा बिक गया, ठीक है ना। अब बैंक का सिक्योरिटी सारा बिक गया तो बोले भैया मेरे को और पैसा चाहिए, तो आरबीआई बोला अब तो तेरे पास सिक्योरिटी नहीं है मेरे को देने के लिए, गिरवी रखाने के लिए, अब क्या गिरवी रखाएगा? तो बोले सीआरआर वाला गुल्लक तो है ही तुम्हारे पास गिरवी। बोले सीआरआर वाला गुल्लक जो गिरवी रखा हूं वो मेरे पास है, उसके बदले में तेरे को कोई पैसा थोड़ी दूंगा।
मैं तुमको एसएलआर के रूप में पैसा दूंगा, ठीक है ना, मैं तुमको किस, बहुत आनंद आ रहा है, मुझे भी बहुत आनंद आ रहा है, मैं तुमको पैसा दूंगा किसके ऊपर, एसएलआर के ऊपर। तो बोले ये एसएलआर है, इसके ऊपर मेरे को पैसा दो। तो एसएलआर के ऊपर जो आरबीआई किसको पैसा देता है, बैंकों को पैसा देता है, वो किसके अंतर्गत देता है, मार्जिनिंग स्टैंडिंग फैसिलिटी के अंतर्गत देता है, ठीक है ना। और मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी जो होती है वो क्या होती है, बिल्कुल बताऊंगा सीआरआर। पहले एसएलआर को समझो। एसएलआर क्या है बेटा, एसएलआर का मतलब है स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, यानी सांविधिक तरलता अनुपात। और आसान भाषा में समझें तो एसएलआर वो गुल्लक है जो बैंक अपने पास रखते हैं। एसएलआर मतलब सेल्फ लोडिंग राइफल जो गार्ड के पास रहती है। और बैंक अपने पास में क्यों रख रहे हैं बेटा उसको, बैंक अपने पास इसलिए रख रहे हैं ताकि पब्लिक रन की स्थिति आए, इमरजेंसी में गुल्लक को आदमी क्या करता है, फोड़ देता है। तो एसएलआर वो गुल्लक है जो बैंक अपने पास रख रहे हैं, और वो गुल्लक के बदले में जो आरबीआई उसको पैसा देता है, जिस रेट पे देता है, उसको क्या बोलते हैं अपन, एमएसएफ बोलते हैं, यानी मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी बोलते हैं। और एमएसएफ की सबसे अच्छी खासियत क्या है, एमएसएफ में या तो आपको एक करोड़ मिलेगा, या तो दो करोड़, या तो तीन करोड़, या तो चार करोड़। कहने का मतलब एक करोड़ के पैकेट में पैसा मिलता है, डेढ़ करोड़ बोलोगे तो नहीं मिलेगा। <clears throat> एक करोड़ का पैकेट है, जितना पैकेट उठा के ले जाना है ले जा, एसएलआर के हिसाब से, ठीक है ना। तो एमएसएफ में जो पैसा मिलता है वो एसएलआर के माध्यम से पैसा मिलता है, ये इस चीज़ को याद रखना। क्लियर है ना बेटा? फास्ट नहीं पढ़ा रहे हैं, बहुत आसान आसानी आसानी से पढ़ा रहे हैं, आनंद की अनुभूति भी हो रही है। निषाद जी देखिए, ध्यान ध्यान से सुनना, आपको जो भी चीज़ समझ में नहीं आए बिल्कुल पूछिए, उसको फिर से हम क्या करेंगे यहाँ पे रिपीट करेंगे, ठीक है ना। जो भी चीज़ आपको नहीं समझ में आ रही है उसको फिर से हम रिपीट करेंगे। अभी तो हमने कुछ समझा ही नहीं बेटा, अभी तो बस हमने इतना समझा है कि बैंक दर क्या है, रेपो दर क्या है, रिवर्स रेपो दर क्या है, एमएसएफ क्या है, एसएलआर क्या है और सीआरआर क्या है, ठीक है ना। <clears throat> क्विक रिवीजन, ये हुई ना बात। देखो अब इसको भूल जाओ, इधर कचरा हो गया पूरा, ठीक। अब देखो, यदि बैंकों को पैसा चाहिए आरबीआई से, ठीक है, यदि बैंकों, अब बहुत अच्छे समझ में आएगा, ध्यान से सुनना, यदि बैंकों को पैसा चाहिए किससे, आरबीआई से, तो आरबीआई जो ब्याज दर लगाएगा उस ब्याज दर को हम क्या बोलेंगे, रेपो दर, रेपो दर या रेपो रेट, ठीक है ना। क्लियर है यहां तक? और ये कम समय के लिए लगेगा, अल्पकालिक लगेगा। वैसे ही जब बैंक अपना पैसा जमा कराएंगे आरबीआई के पास, तो आरबीआई उनको ब्याज देगा, जिस ब्याज को अपन क्या बोलेंगे, रिवर्स रेपो रेट। इतना स्पीड ठीक है, बढ़िया समझ में आ रहा है चीजें बढ़िया तरीके से, ठीक है ना। एक बार पूरी कहानी जल्दी जल्दी समझ लिए। अब बढ़िया तरीके से समझ रहे हैं कि आरबीआई किस ब्याज दर पे दे रहा है, रेपो रेट पे दे रहा है, ठीक है, पैसा ये ब्याज ले रहा है। और जब बैंक अपना पैसा रखा रहे हैं तो रिवर्स रेपो रेट पे। ये दोनों अल्पकालिक है, मतलब कम समय के लिए, सात दिन, चौदह दिन, इक्कीस दिन या अट्ठाईस दिन। आ रही बात समझ में? अब नंबर दो पे बैंक रेट क्या है सर? बैंक रेट भी वही है जो आरबीआई लेता है किससे, बैंकों से।
लेकिन लेकिन हाँ सीआरआर भी बताएंगे, एक एक चीज बता रहे हैं, ठीक है ना। लेकिन ज्यादा समय के लिए, जैसे ज्यादा समय के लिए पैसा चाहिए, सात चौदह इक्कीस अट्ठाईस में काम नहीं चलेगा, एक एक साल के लिए चाहिए, दो साल के लिए चाहिए, तो बैंक दर पे पैसा मिलता है। और याद रखना बैंक दर पे ज्यादा समय के लिए पैसा मिल रहा है तो ज्यादा ब्याज लगेगा, तो बैंक दर हमेशा रेपो दर से क्या होगी, ज्यादा होगी। और जितना ही है ना, जितना ही बैंक दर जितना ज्यादा होगा, पेन का कलर चलो काला कर लिए, जितना ही बड़ा बैंक दर होगा, अभी जितना भी ज्यादा बैंक दर होगा उतना ही बड़ा क्या होगा, एमएसएफ होगा, ठीक है ना, उतना ही बड़ा क्या होगा, एमएसएफ। हाँ बेटा डार्क कलर यूज कर रहे हैं, ठीक है ना, उतना ही बड़ा क्या होगा आपका, एमएसएफ होगा। तो जितना बड़ा बैंक होगा, जितना ज्यादा बैंक रेट होगा, जितना ज्यादा मतलब जितना बैंक रेट होगा उतना ही एमएसएफ होगा। तो रेपो दर वो दर है जो आरबीआई जिसके दर, जिस पे पैसा देता है बैंकों को। रिवर्स रेपो दर वो है जो बैंक को मिलता है आरबीआई के द्वारा, ठीक है ना, कम समय के लिए, और ये दीर्घकालीन है। बैंक क्या है, बैंक रेट जो है वो क्या है बेटा, दीर्घकालीन रेट है। इतना समझ में आया। सीआरआर और एसएलआर, सीआरआर और एसएलआर दो गुल्लक हैं, ठीक है ना। सीआरआर जो गुल्लक है ये दोनों को किसके अंतर्गत रहते रखते हैं बेटा, एसआरआर के अंतर्गत रखते हैं, यानी स्टैट्यूटरी रिजर्व रिक्वायरमेंट, यानी सांविधिक कोष अनुपात के अंतर्गत इसको रखते हैं हम लोग। आप क्वेश्चन देखोगे, क्वेश्चन आपसे ये पूछेगा कि सीआरआर जो है और एसएलआर जो है वो कहाँ कहाँ रहता है, तो याद रखना ये दो गुल्लक है, ठीक है ना। एसएलआर यानी सेल्फ लोडिंग राइफल जो गार्ड पकड़ता है, इसलिए एसएलआर बैंक अपने पास में रखते हैं, ठीक है ना। और सीआरआर जो एक गुल्लक है जिसमें पैसा रहता है, उसको बैंक कहाँ रखते हैं, आरबीआई के पास में रखते हैं। याद रखना हमेशा। क्लियर है बात सबकी समझ में आ गई? तो रेपो रेट समझ लिया बेटा हमने, रिवर्स रेपो रेट समझ लिया, बैंक रेट समझ लिया, सीआरआर समझ लिया, एसएलआर समझ लिया। आ रही बात समझ में? क्लियर है यहां तक सभी को? तो देखो जब हमने ये सारी चीजें समझ ली तो सर आप ये बताइए कि इन सब चीजों का उपयोग क्या है। तो इनका उपयोग आप सब लोग जाग जाइए, क्योंकि कौन आ गया है, रावण आ गया है। क्या समझाने आपको, मौद्रिक नीति समझाने। तो सर ये जो सख्ती बरत रहे थे दादाजी, ये जो डंडे से मार रहे थे, ये जो मात्रात्मक उपायों का प्रयोग कर रहे थे, ये जो गुणात्मक उपायों का प्रयोग कर रहे थे, ये क्यों कर रहे थे बेटा? सख्त तभी होंगे जब कोई भी परेशानी आएगी। आपका प्रीलिम्स नहीं निकला, आपका एग्जाम नहीं निकला, तो आपको जितना दर्द है, आपको जितना दुख है, उससे ज़्यादा दुख दर्द किसको है? आपके पिताजी को है, इसलिए सोटा मार रहे हैं, ठीक है ना। इसलिए जब अर्थव्यवस्था में कोई परेशानी आती है, और अर्थव्यवस्था की सबसे बड़ी परेशानी क्या है बेटा? महंगाई। और महंगाई को हम इकोनॉमी की भाषा में क्या बोलते हैं? मुद्रा स्फीति, ठीक है ना। तो रावण जो है वो ज्ञानी व्यक्ति है, ठीक है ना, एकदम दिमाग में बैठ गया। अब एस एल आर एस एल आर से कभी कंफ्यूजन नहीं होगा, वेरी गुड, ठीक है ना, कभी होने भी नहीं देंगे। मुद्रा स्फीति यानी महंगाई को देख के रावण का पारा गर्म है। बोले मैं तो लंकेश था, मैं जब था तब सोने की लंका थी, जहां डाल डाल पर सोने की चिड़िया करती है बसेरा, वो भारत देश है मेरा। क्लियर है? तो भारत जैसे सोने की चिड़िया थी जिसको अंग्रेजों ने लूट लिया, वैसे ही लंका भी तो सोने की चिड़िया थी। अब रावण को गुस्सा क्यों आ रहा है? रावण को गुस्सा इसलिए आ रहा है क्योंकि मुद्रा स्फीति हो गई है, इन्फ्लेशन हो गया है। बेटा देखो, इससे अच्छे तरीके से आपको रावण के अलावा कोई नहीं समझा सकता, मैं भी नहीं समझा सकता। अब रावण को गुस्सा आ गया है क्योंकि मुद्रा स्फीति बढ़ गई है, महंगाई बढ़ गई है। और आप सभी के सभी ये जानते हैं कि मुद्रा स्फीति इंजॉय कर रहे हैं, बिल्कुल क्लियर है। मुद्रा स्फीति कब बढ़ती है? जब चीजों का रेट बढ़ जाता है, जब वस्तु का मूल्य बढ़ जाता है, मुद्रा का मूल्य कम हो जाता है। जो सौ रुपए में जो टिकट आती थी, आज पीवीआर में देखने जाओगे तीन सौ रुपए में आती है, पिक्चर वही दिखा रहा है, ठीक है, यानी महंगा हो गया पिक्चर देखना। और वो जो सौ रुपए में जो अपन को चीज मिल जाती थी, आज तीन सौ रुपए में चीज मिल रही है, यानी मुद्रा का मूल्य गिर गया है, पैसे की कोई वैल्यू नहीं रही क्योंकि महंगाई क्या हो गई है, बढ़ गई है। तो मुद्रा स्फीति का मतलब वस्तु का मूल्य गिर जाना और सॉरी वस्तु का मूल्य बढ़ जाना और मुद्रा का मूल्य गिर जाना, ठीक है ना। वस्तु का मूल्य बढ़ जाना और मुद्रा का मूल्य गिर जाना। तो बढ़िया मौसम बनाने मैं नहीं आया हूं बेटा, रावण आया है और रावण को गुस्सा आ रहा है। और जब गुस्सा आता है, ध्यान से सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट हम समझने जा रहे हैं। और याद रखना, इस लेक्चर के बाद आप और हम मिलके यहीं के यहीं अभी के अभी 20 क्वेश्चन तो आप सॉल्व करोगे अपने टेस्ट में, यहां हम यूपीएससी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और मैं इस हौवे को मिटाना चाहता हूं कि यूपीएससी कोई बहुत बड़ा एग्जाम है, यूपीएससी पीएससी से अलग है। बेटा यहाँ पे छत्तीसगढ़ में पीएससी की जो तैयारी कर रहे हैं ना बच्चे, वो जो दिल्ली में बैठे हुए बच्चे उनसे ज़्यादा मेहनत करते हैं। गांधी चौक की गलियों में ज़्यादा मेहनत होती है दिल्ली से, ये मैं देख चुका हूँ, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। लेकिन उन बच्चों को ये नहीं पता कि किस तरीके से पढ़ना है और किस डायरेक्शन में पढ़ना है। आज हम लोग इस कॉन्सेप्ट के बाद यही यूपीएससी के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और उसके बाद 20 क्वेश्चन आप पीएससी के सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। तो देखो, सख्त मौद्रिक नीति के अंतर्गत देखना कि आरबीआई सख्त मौद्रिक नीति अपना रहा है, तो आरबीआई सख्त मौद्रिक नीति अपनाएगा तो रावण को गुस्सा आ रहा है। और रावण को कब गुस्सा आएगा? जब महंगाई बढ़ी हुई है। और जब गुस्सा आता है तो पारा क्या होता है? बढ़ जाता है, यानी रेपो रेट बढ़ जाएगा, बैंक रेट बढ़ जाएगा, एमएसएफ बढ़ जाएगा, सीआरआर बढ़ जाएगा, एसएलआर भी बढ़ जाएगा। यानी जब मुद्रास्फीति आती है, जब इन्फ्लेशन आता है, तो रावण का पारा चढ़ता है। और रावण का पैसा पारा जब चढ़ता है तो मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए to control the inflation repo rate बढ़ जाएगा, बैंक रेट बढ़ जाएगा, एमएसएफ बढ़ जाएगा, सीआरआर बढ़ जाएगा और एसएलआर भी क्या होगा, बढ़ जाएगा। बस एक रिवर्स रेपो रेट है जो रिवर्स में चलेगा, तो सबके रिवर्स में कौन चलेगा? रिवर्स रेपो रेट। सब बढ़ रहे हैं तो ये क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। यानी कहने का मतलब ये समझ जाओ कि रावण का गुस्सा देख के रिवर्स रेपो रेट क्या हो गया, कम हो गया, और रावण का गुस्सा चढ़ा तो रेपो रेट बढ़ा, बैंक रेट बढ़ा, एमएसएफ बढ़ा, सीआरआर बढ़ा और एसएलआर बढ़ा। अब इसको इकोनॉमी की लैंग्वेज में समझना बेटा कि रेपो रेट के बढ़ने से क्या होगा। ध्यान से सुनना, महंगाई बहुत है बाजार में, यानी मार्केट में पैसा बहुत है, और मार्केट में पैसा बहुत है यानी पैसे की तरलता ज़्यादा है, लिक्विडिटी बहुत ज़्यादा है। जहां तरलता ज़्यादा होगी, लिक्विडिटी ज़्यादा होगी, तो लोगों के हाथ में पैसा ज़्यादा होगा, और लोगों के हाथ में पैसा ज़्यादा होगा तो डिमांड बढ़ेगी, और डिमांड बढ़ेगी तो भाई चीज़ें सीमित हैं, सबके हाथ में पैसा है, सब लेने आए गए, झूम गए, तो देखा होगा त्यौहार में क्या बढ़ जाती है, महंगाई बढ़ जाती है। तो जैसे महंगाई बढ़ेगी यानी मुद्रास्फीति बढ़ेगी तो आरबीआई में अभी अभी आपको मैंने बताया रेपो रेट को क्या कर देगा बेटा, बढ़ा देगा। रेपो रेट कब लेता था आपको पता है, आरबीआई जब भी बैंकों को पैसा देता था तो रेपो रेट की वसूली करता था, और रेपो रेट की वसूली कर रहा है बैंक, आरबीआई जो है बैंकों से, अब रेपो रेट को बढ़ा देगा यानी ब्याज दर बढ़ गया तो बैंक क्या करेंगे, कम पैसा लेंगे, पैसा खिंचाएगा, अरे हाँ या ना, ठीक है ना, सही बोल रहा हूँ रॉकी, पैसा खिंचाएगा, बैंक कम पैसा लेंगे, बोले अरे यार इतना ब्याज ले रहे हो आप मेरे से, बोले हाँ मैं ले रहा हूँ, बोले क्यों ले रहे हो, मेरे को तरलता कम करना है, मार्केट की लिक्विडिटी को कम करना है, तरलता को कम करना है, तरलता को संकुचित करना है, खींचना है, कॉन्ट्रैक्शन करना है, यानी मैं कौन सी नीति अपनाऊंगा, संकुचित नीति अपनाऊंगा या सख्त नीति अपनाऊंगा, मैं सख्त हो जाऊंगा, यानी रेपो रेट बढ़ेगा। कब बढ़ेगा, जब महंगाई को नियंत्रित करना होगा तब, यानी मुद्रास्फीति को नियंत्रित करने के लिए रेपो रेट को बढ़ाया जाता है। ध्यान से सुनना, अब रेपो रेट बढ़ा, रेपो रेट बढ़ा तो बैंक कम पैसा लेगा, अब बैंक कम पैसा लेगा तो पब्लिक भी क्या लेगी, कम पैसा लेंगी। भैया ये रेपो रेट को बढ़ा रहा है तो ये बेस रेट को नहीं बढ़ाएगा क्या? अब आपको ज्यादा ब्याज दरों पर पैसा मिलेगा तो आप भी कम पैसा लोगे। तो ऐसे रेपो रेट को बढ़ाने से, अब रेपो रेट तो कम समय के लिए बढ़ा और बैंक रेट ज्यादा समय के लिए बढ़ा। वैसी एमएसएफ है, एमएसएफ है, ठीक है ना, वैसे सीआरआर और एसएलआर। आप खुद बताओ कि यदि आपके पास गुल्लक में आप ज्यादा पैसा डालोगे, मैं अभी अभी आपको बोला कि मुद्रास्फीति बढ़ेगी तो सीआरआर और एसएलआर भी बढ़ेगा। यदि आप खुद बताओ, यदि आप गुल्लक में ज्यादा पैसा डालोगे तो आपके हाथ में खर्चा करने के लिए कम पैसा बचेगा ना। इसलिए जब महंगाई बढ़ती है तो सीआरआर भी बढ़ जाता है और गुल्लक भी, और गुल्लक भी बढ़ जाता है, कह रहा हूं एसएलआर भी बढ़ जाता है, यानी दोनों गुल्लक भर जाते हैं, आपके हाथ में पैसा कम बचता है खर्चा करने के लिए, और हाथ में पैसा कम बचता है तो महंगाई कम होती है और डिमांड कम होती है, और डिमांड कम होती है तो धीरे धीरे महंगाई भी कम होने लगती है। और इसलिए रावण गुस्सा है कि महंगाई बढ़ी हुई है तो मुद्रास्फीति बढ़ेगी, तो याद रखना रेपो रेट बढ़ेगा, बैंक रेट बढ़ेगा, एमएसएफ बढ़ेगा, सीआरआर बढ़ेगा, गुल्लक में पैसा ज़्यादा जाएगा तो कम बचेगा हाथ में खर्चा करने के लिए, सीआरआर बढ़ेगा, एसएलआर बढ़ेगा, और जब ये सारे रेट बढ़ जाएंगे तो मार्केट से तरलता खिंचा जाएगी, लिक्विडिटी खिंचा जाएगी, पैसा मार्केट में कम रहेगा तो मार्केट में पैसा कम है तो डिमांड भी कम होगी, और डिमांड कम होगी तो महंगाई भी धीरे धीरे नियंत्रित होने लगेगी। और इसलिए आपने देखा होगा कोविड के बाद क्या था बेटा, कोविड के बाद में बहुत ज़्यादा महंगाई बढ़ गई थी। क्यों महंगाई बढ़ गई थी? तो क्योंकि वो आपको मैं बताऊंगा, लेकिन अभी कई समय से है ना, हर दो महीने में बैठक हो रही है और हर बैठक में किसकी बैठक हो रही है वो भी बताऊंगा। हर बैठक में क्या किया जा रहा है, रेपो रेट को बढ़ाया जा रहा है, है ना, रेपो रेट को बढ़ाया जा रहा है। मतलब मार्केट में खूब ज़्यादा अभी क्या चल रही है बेटा, महंगाई चल रही है, ठीक है ना, हाँ बिल्कुल महंगाई चल रही है और इसलिए रेपो रेट को बढ़ाया जा रहा है, क्योंकि मैंने आपको बताया था महंगाई से आम आदमी कितना ज़्यादा मार खाता है, ठीक है, क्लियर है। तो देखो आरबीआई के सख्त मौद्रिक नीति कब अपनाएगा आरबीआई? जब मुद्रा स्फीति को नियंत्रित करना होगा। साख नियंत्रण है ना, साख नियंत्रण है मतलब घोड़े की लगाम है, घोड़े की लगाम को खींचना पड़ेगा ना, यानी पैसे को खींचना पड़ेगा। आपके पिताजी आपसे पैसा खींच लेते हैं जब समझते हैं कि ये ज़्यादा अय्याशी कर रहा है, ज़्यादा पैसा उड़ा रहा है गांधी चौक में, तो नियंत्रित करते हैं, सख्त मौद्रिक नीति अपनाते हैं, ब्याज दर को बढ़ा देते हैं, पैसे को खींच लेते हैं, ठीक है ना। लेकिन जब मंदी आ गई, ठीक है ना, लेकिन जब क्या आ गई, मंदी आ गई, तो क्या होगा? देखो रावण ज्ञानी है, सोने की लंका ऐसे ही नहीं कही जाती। रावण जो था भले ही किसी प्रकार का अधर्मी पापी जरूर था, लेकिन अपनी लंका में वो राजा बढ़िया था। इसलिए जैसे भारत भी सोने की चिड़िया थी तो श्रीलंका भी, जिसको हम अभी श्रीलंका कहते हैं, लंका भी सोने की लंका थी, ठीक है ना। तो इन्फ्लेशन के दौरान, इन्फ्लेशन के दौरान, इन्फ्लेशन मतलब मुद्रास्फीति, तो RBI will adhere to tight money policy. Tight money policy मतलब सख्त मौद्रिक नीति, और टाइट मनी पॉलिसी के अंतर्गत रेपो रेट बढ़ जाएगा, बैंक रेट बढ़ जाएगा, एमएसएफ बढ़ जाएगा, सीआरआर बढ़ जाएगा और एसएलआर भी क्या होगा बेटा, बढ़ जाएगा, ठीक है ना। लेकिन कोरोना का टाइम आया था, है ना, महंगाई तो दूर की बात है, सारी की सारी दुकानें बंद हो गई, लोगों के रोजगार छिन गए, लोगों के पास हाथ में पैसा नहीं बचा। इसलिए कोविड के बाद में ब्याज दरों को आपने पढ़ा होगा पेपर में, ब्याज दरों को बैंक कम कर रहा है, लगातार ब्याज दरों को क्या कर रहा है, बैंक कम कर रहा है। और क्यों ब्याज दरों को बैंक कम कर रहा है बेटा, याद रखना, क्यों ब्याज दरों को बैंक कम कर रहा है? क्योंकि दादाजी भी बेटा, दादाजी तो दादाजी हैं, भले ही बिजनेस फैमिली है, पैसा ले रहे हैं, लेकिन देख रहे हैं बच्चे के हाथ में पैसा ही नहीं है, तो क्या करेंगे, है ना, तो क्या करेंगे, रेपो दर को, रिवर रेपो रेट को क्या कर देंगे कम, ले बेटा पैसा ले, तेरे पास पैसा नहीं है ना, रेपो रेट को मैं क्या कर रहा हूँ कम। तो जब रेपो रेट कम होगा तो बैंक अपना बेस रेट को भी कार्य करेगा, कम करेगा। यानी जो लोगों के हाथ में पैसा नहीं है और ब्याज दर कम हो रहा है तो धीरे धीरे लोगों के हाथ में पैसा क्या होने लगेगा, बढ़ने लगेगा। और जैसे जैसे लोगों के हाथ में पैसा बढ़ने लगेगा तो उनकी डिमांड बढ़ने लगेगी, डिमांड बढ़ने लगेगी तो सप्लाई बढ़ने लगेगी, और जैसे जैसे सप्लाई बढ़ेगी डिमांड बढ़ेगी, धीरे धीरे वापस से मार्केट में हंसी खुशी का माहौल होगा। जैसे कोविड के लॉकडाउन के बाद में फिर से मार्केट हंसने लगा, फिर से अर्थव्यवस्था चलने लगी। और जब तक याद रखना, अर्थव्यवस्था ही वो चक्का है जिसके द्वारा पूरा देश चलता है। यदि अर्थव्यवस्था हिल गई तो पूरा देश हिल जाएगा, जो कि कोविड में हो चुका था। इसलिए कोविड के बाद सरकार ने क्या किया, आरबीआई ने क्या किया, ब्याज दरों को कम करना शुरू किया, उदार नीति अपनाई। इसलिए याद रखना, जब मंदी आती है, जब मंदी आती है, तब जब रिसेशन आता है, तब आरबीआई जो है वो कौन सी नीति अपनाती है, उदार मौद्रिक नीति अपनाती है। RBI adhere to easy money policy in the case of recession. ठीक है ना, क्लियर है कि नहीं सभी को? तो आरबीआई सख्त मौद्रिक नीति कब अपनाएगी, जल्दी बताइए। आरबीआई सख्त मौद्रिक नीति अपनाएगी सर जब भी मुद्रास्फीति को नियंत्रित करना होगा तो, क्योंकि ब्याज दरों को बढ़ाने से सर मार्केट में तरलता कम होगी, लिक्विडिटी कम होगी, तो डिमांड कम होगी, और डिमांड कम होगी तो धीरे-धीरे महंगाई भी कम होने लगेगी। लेकिन सर जब मार्केट में मंदी है, लोगों के हाथ में पैसा ही नहीं है, तो आरबीआई को तरलता बढ़ाना पड़ेगा, और तरलता बढ़ाने के लिए रेपो दर को क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। तो बैंक दर भी क्या होगी, कम होगी, एसएलआर भी, एमएसएफ भी क्या होगा, कम होगा, सीआरआर भी क्या होगा, कम होगा, एसएलआर भी क्या होगा, कम होगा। अरे आपके हाथ में पैसा नहीं है तो गुल्लक तो फोड़ना पड़ेगा ना, यानी गुल्लक फोड़ोगे तो गुल्लक में पैसे कम हुए कि नहीं हुए, तो सीआरआर भी कम होगा और एसएलआर भी कम होगा इजी मनी पॉलिसी के अंतर्गत। तो उदार मौद्रिक नीति सरकार तब अपनाती है, आरबीआई तब अपनाती है जब रिसेशन होता है, मंदी होती है, और उसके अंतर्गत वो ब्याज दरों को कम होती है, करती है। रेपो दर कम होगी, बैंक दर कम होगा, एमएसएफ, सीएलआर, एसएलआर, बस बढ़ेगा कौन जो रिवर्स में चलता है हमेशा, रिवर्स रेपो रेट। सब जो है रेपो दर के साथ चलेंगे, बस जो रिवर्स है वो रिवर्स मान लेगा। ठीक है कि नहीं, क्लियर है एकदम बेटा, कोई कंफ्यूजन मत रखना, बड़ा बड़ा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे आप और हम मिलके एक साथ। ठीक है ना। तो कई भी किस टाइप का प्रश्न आता है यहां से, यूपीएससी ले लो चाहे पीएससी ले लो, क्या प्रश्न आते हैं कि मुद्रास्फीति की स्थिति को नियंत्रित करने के लिए आरबीआई रेपो दर को घटा देती है, बढ़ा देती है, उतना ही रखती है, और इनमें से कोई नहीं। अरे आप खुद बताओ ना भैया, आरबीआई यदि मुद्रास्फीति को नियंत्रित करना चाह रही है, महंगाई को नियंत्रित करना चाह रही है, मतलब तरलता को कम करना चाह रही है, तरलता को कम करना चाह रही है मतलब रेपो रेट को क्या करेगी, बढ़ाएगी। रेपो रेट को बढ़ाएगी तो बैंकों के हाथ में पैसा कमाएगा, आदमी के हाथ में पैसा कमाएगा, मार्केट में पैसा कमाएगा, सीधी सी बात है। ठीक है ना। और बोलेगा आरबीआई सीआरआर को बढ़ाती है या कम करती है, कई लोग डर गए सीआरआर को बढ़ाती कि कम करती है। अरे मंदी की स्थिति है, मंदी की स्थिति में सीआरआर को कम करेगी कि बढ़ाएगी? अरे मंदी हाथ में पैसा नहीं है, गुल्लक फोड़ना पड़ेगा, सीआरआर को कम करना पड़ेगा। सीआरआर कम हो जाता है जब मंदी आती है। ठीक है ना, क्लियर है कि नहीं? बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर हो रही है चीज़ें। तो देखना कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है तो आप किसी भी प्रकार की चीज़ को क्या कर सकते हो बेटा, सॉल्व कर सकते हो। अब मैंने आपको बता दिया था मात्रात्मक उपाय, ठीक है, यानी मात्रा का आपको डोज मिल गया था। अब आपको गुणात्मक उपाय मैं बताता हूं। गुणात्मक उपाय यानी जिनको क्वालिटेटिव टूल्स कहते हैं। क्वालिटेटिव टूल्स के अंतर्गत क्या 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 आता है आपका? पहले आता है आपका सिलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल, जिसको हम क्या कहते हैं हिंदी वाले चयनात्मक साख स्वतंत्रता। एकदम यहीं से क्वेश्चन आता है बेटा, क्वांटिटेटिव वाले सबसे ज्यादा क्वेश्चन आता है, और पीएससी तो यहीं तक सीमित है, लेकिन हम आगे तक जाएंगे क्योंकि पीएससी का लेवल अब धीरे धीरे बढ़ रहा है, तो हमें भी तो अपना लेवल बढ़ाना पड़ेगा। ऐसे रावण ने अपना गुस्सा बढ़ाया था सख्त मौद्रिक नीति में। तो देखो सिलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल या चयनात्मक साख स्वतंत्रता क्या है। चयनात्मक साख स्वतंत्रता के अंतर्गत बैंकों को यह स्वतंत्रता होती है कि वो किसी भी क्षेत्र को ज़्यादा पैसा दे सकते हैं और किसी भी क्षेत्र को वो अपने हिसाब से कम पैसा दे सकते हैं। यानी एक लेवल तो मेंटेन करना पड़ेगा, लेकिन मान लीजिए एग्रीकल्चर यानी किसानों को सरकार बोल रही है भाई बैंकों से चलो तो आप एग्रीकल्चर किसानों का कर्ज माफ़ करना है, खूब है ना, खूब खूब पैसा दो, खूब पैसा दो, बिल्कुल बढ़ेगा लेवल, और यहीं बढ़ेगा, आज के लेक्चर में बढ़ेगा बेटा आपका लेवल, आप इस चीज़ को देख लेना, ठीक है ना। अब ध्यान से सुनना मेरी बात को। सिलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल यानी चयनात्मक साख स्वतंत्रता, स्वतंत्रता है मतलब क्या है, चयन करने की स्वतंत्रता है। आरबीआई ने बोला अब आप चयन करो तो तुम जानो तुम्हारा गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के साथ में तुम्हारी क्या अंडरस्टैंडिंग हो रही है, सरकार क्या बोल रही है। देखो भैया कि मुझे किसानों का क्या बढ़ाना है, किसानों के हाथ में पैसा नहीं है, किसान आत्महत्या कर रहा है, हमारा अन्नदाता कौन है, किसान है। प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र, यदि प्राथमिक क्षेत्र ही नहीं रहेगा, प्राइमरी सेक्टर ही नहीं रहेगा तो देश का अस्तित्व खत्म हो जाएगा, देश के अन्नदाता ही नहीं रहेंगे तो ना आशीर्वाद आटा खा पाओगे ना बिसी हुई चक्की का आटा खा पाओगे, ठीक है ना। तो प्राइमरी सेक्टर यानी एग्रीकल्चर सेक्टर जो है बेटा, किसानों को सबसे ज्यादा पैसे की जरूरत पड़ती है। वो सबसे ज्यादा, सबसे बड़ी बात और सबसे बड़ा दुख की बात यह है कि हमारे देश का किसान सबसे गरीब है, जो हमारा अन्नदाता है, जो हमारे प्राथमिक क्षेत्र में सबसे ज्यादा लोग लगे हुए हैं, सत्तर प्रतिशत लोग लगे हुए हैं, आज भी वो देश सबसे ज्यादा गरीब है। तो इसीलिए सरकार बोलती है प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के तहत, यानी अपना अपना सेक्टर चुन लो, प्रायोरिटी दो, प्रायोरिटी मतलब प्राथमिकता दो, प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आप क्या करो, प्राथमिकता दो, और प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के अंतर्गत ये स्वतंत्रता होती है सिलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल में कि भाई एग्रीकल्चर सेक्टर को ज्यादा पैसा दे दो, ठीक है, किसानों को ज्यादा पैसा दे दो। इसलिए लोन मेला लगता है, देखा होगा आपने, लोन बांट रही सरकार, गांव-गांव में लोन मेला लगा थे, पैसा मिला थे, लेवा काका ही तो कर्जा ला माफ कर दे ही, ये फ्री हो गए, ऐसा चल रहा है कार्यक्रम। और ऐसा क्यों कर रही है सरकार? सिर्फ उसका राजनीतिक मूल्य नहीं है, आर्थिक मूल्य भी है, क्योंकि किसानों के पास पैसा नहीं है तो किसान कर्जा पटा ही नहीं पा रहे, तो उनका कर्जा सरकार क्या कर दी है, माफ। अब माफ कर रही है कहने का मतलब ये नहीं है, सरकार को तो बैंकों को पैसा देना पड़ेगा ही पड़ेगा। सरकार बैंकों को पैसा देगी, यानी गवर्नमेंट सिक्योरिटी देगी कि भैया बोले सर, बैंक बोले भैया ये हमको दुकान थोड़ी बंद कराना है, हम तो बिजनेस कर रहे हैं ना भैया, आपको राजनीति करना है, आपको क्या जीतना है, चुनाव जीतना है, हमको तो पैसा चाहिए।
हमको पैसा दो, बोले दे रहा हूं ना, ये ले गवर्नमेंट सिक्योरिटी, ये है गवर्नमेंट सिक्योरिटी, कितने का है तेरा कर्जा, इतने लाख करोड़ का, ये गवर्नमेंट सिक्योरिटी पकड़। बोले क्या यार जब भी आते हो गवर्नमेंट सिक्योरिटी पकड़ा के चले जाते हो। लेकिन गवर्नमेंट सिक्योरिटी के साथ बात क्या है कि उस गवर्नमेंट सिक्योरिटी को बैंक आरबीआई को देंगे तो उनको पैसा मिलना ही मिलना है। इसलिए इसलिए सरकार भी और बैंक भी तैयार हो जाते हैं। तो चयनात्मक साख स्वतंत्रता के अंतर्गत, प्रियोरिटी सेक्टर लेंडिंग के अंतर्गत जो एग्रीकल्चर सेक्टर है और एग्रीकल्चर के साथ साथ जो हथकरघा क्षेत्र है, ठीक है ना, आपने पढ़ा होगा जो चांपा का क्षेत्र है बेटा, वहाँ हमारे जो बुनकर हैं वो लगे हुए हैं। ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री थी आज़ादी के पहले हथकरघा क्षेत्र पूरे भारत का। आज आप देखो प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र की बात करते हैं, ठीक है, एग्रीकल्चर में हम ठीक ठाक कर रहे हैं, किसानों को ब्याज भी मिल रहा है, सब मिल रहा है, लेकिन प्राथमिक सेक्टर में मेक इन इंडिया की जरूरत क्यों पड़ रही है? मेक इन इंडिया तो पहले से ही चल रहा था। जब अंग्रेज हमारे यहाँ नहीं आए थे तो हमारे यहाँ जो हथकरघा क्षेत्र था, आज भी आपको बस्तर में जाओगे तो आप जो पढ़ते हो घड़वा शिल्प, वो आपको सब देखने को मिलेगा। चित्रकूट के घाट में आप जाओगे, तीरथगढ़ जलप्रपात के बगल में जाओगे तो आदिवासी महिलाएं बेचारी जो हैं वो आपको बेचती हुई दिखाई देंगी। इतना अच्छा अच्छा शिल्प आपको दिखाई देगा। उनका हथकरघा शिल्प, चांपा के आसपास जाओगे तो आपको बुनकर लोग आपको दिखाई देंगे, ठीक है ना, जो अच्छा अच्छा सिल्क बना रहे। बेंगलोर तक हमारी साड़ियाँ जा रही हैं चांपा से लेकर के, ठीक है ना। तो हमारा जो सेकेंडरी सेक्टर है वो बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहा था। इन्होंने जो नील की खेती हमसे करवाते थे, जो डाई करवाते थे, हमारे पूरे हथकरघा क्षेत्र को, पूरे हमारे मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को ध्वस्त करने में हाथ किसका है? अंग्रेजों का। इसलिए याद रखना, आज के बाद जब भी वायसराय पढ़ोगे, ना लॉर्ड लगाना ना सर लगाना, बस नाम लगाना, ठीक है ना। आ रही बात समझ में? ना ये भगवान के रूप है, ना ये सर के रूप में है, ना सर बोलेंगे ना लॉर्ड बोलेंगे। आ रही कि नहीं बात समझ में? बिल्कुल पढ़ने का तरीका बदलना है, ठीक है ना। रायगढ़ में झारा शिल्प है बेटा, बांस शिल्प है, और Bilaspur के आसपास भी आप देखोगे जब दशहरा होता है तो रावण बनते हैं गांधी चौक के आसपास, है ना। तो बंसोड़ों का निवास है वहां, जो क्या बनाते हैं, बांस से बड़े बड़े रावण बनाते हैं। ये है हमारा हथकरघा क्षेत्र। और इस हथकरघा क्षेत्र को भी आ, क्या करने के लिए, इसको आगे बढ़ाने के लिए सरकार कह सकती है कि प्रियोरिटी सेक्टर लेंडिंग के तहत चयनात्मक, हाँ चयनात्मक साख स्वतंत्रता, हाँ मॉन्स्टर लगा सकते हो, बिल्कुल बेटा, बिल्कुल मॉन्स्टर लगा सकते हो, ठीक है ना। चयनात्मक साख स्वतंत्रता के तहत हम क्या करेंगे, पैसा देंगे, किसानों को पैसा देंगे, हथकरघा क्षेत्र को पैसा देंगे, उन गरीबों को पैसा देंगे जिनको पैसे की ज़रूरत है, आय की असमानता को मिटाएंगे, ठीक है ना। क्लियर है कि नहीं? नहीं इंटरव्यू में भी मत लगाना, <laughs> ठीक है ना। नंबर दो पे कोई नहीं पूछेगा इंटरव्यू में तुमसे लॉर्ड कॉर्नवालिस और ये वो, ठीक है ना, कॉर्नवालिस बोलना। राशनिंग ऑफ क्रेडिट, ठीक, चयनात्मक स्वतंत्रता, ठीक है ना, चयनात्मक, अब हाँ ये तो हो गया चयनात्मक साख स्वतंत्रता। राशनिंग ऑफ क्रेडिट यानी इसको कहते हैं अपन साख की राशनिंग, साख की राशनिंग। अभी आपने सुना होगा, अरे वाह, आप भी दशहरे में रावण बनाते हैं, आप भी एक शिल्पकार हैं, आपके अंदर भी, आप भी सेकेंडरी सेक्टर को क्या कर सकते हैं, फायदा पहुंचा सकते हैं। लेकिन अभी आप सर्विस सेक्टर को पहुंचाओ, प्रशासनिक अधिकारी बन जाओ, फिर रावण बनवाना, ठीक है। साख की राशनिंग, अब देखो आपने सुना होगा, अब मैं नाम नहीं ले सकता, यहाँ पे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, आपने सुना होगा कि कुछ लोग भारत से पैसा लेके भाग गए, कि नौ हज़ार करोड़, नौ लाख करोड़ रुपए पैसा लेके भाग गए। अरे हाँ या ना, बैंक तो दिया, बोले बड़ा आदमी है, इसकी तो प्लेन चलती है, है ना, इसकी तो शराब बिकती है, भाई हम इसको पैसा दे देते हैं, ये हमको पैसा क्या करेगा, वापस करेगा। लेकिन वो तो पूरा पैसा लेके अपने ही एरोप्लेन में बैठ के क्या हो गया, भाग गया, ठीक है ना। और इसी को बोलते हैं ना हो पाएगा नहीं, नॉन परफॉर्मिंग एसेट, यानी बैंकों का जो एसेट था, बैंकों बैंकों की जो, हाँ उनके साथ में एक और भी है, ठीक है ना, तो हाँ दोनों आ गए, ठीक। तो एनपीए जो हो रहा है उसके माध्यम से क्या हो रहा है बेटा, बैंकों का पैसा लेके भाग गए। नॉन परफॉर्मिंग एसेट मतलब जो पब्लिक का पैसा बैंकों ने जमा करके रखा था। बैंक क्या करते हैं बेटा, बैंकों का क्या कार्यक्रम है, बैंक आपसे पैसा लेते हैं, ठीक है, उस पैसे को पब्लिक को बांटते हैं। बैंक पैसा लेते हैं आपसे, उस पैसे को पब्लिक को बांटते हैं। आपसे बैंक जो पैसा लेते हैं उस पर आपको ब्याज देते हैं। मान लो बैंक आपसे सौ रुपये ले रहा है तो उसमें आपको तीन परसेंट ब्याज दे रहा है। कितना मतलब तीन रुपये ब्याज दे रहा है। हर सौ रुपये पे बैंक आपको तीन रुपये ब्याज दे रहा है। मान लो उस सौ रुपये का वो लोन दे दिया और उस लोन पे वो आठ परसेंट ब्याज लगा रहा है। मतलब जिसको वो सौ रुपये लोन दिया है उससे उसको उस सौ रुपये का कितना रुपये मिल रहा है, आठ रुपये। ठीक, आप ही का पैसा है, आप ही का सौ रुपए है, बैंक सामने वाले को सौ रुपए दे दिया लोन के रूप में, उसको आठ परसेंट मतलब आठ रुपए मिल गया। आपको कितना देना है, तीन परसेंट मतलब तीन रुपया। यही तो जो बचा पांच परसेंट वो बैंक की क्या है, कमाई है। यानी बैंक की जो संपत्ति, आपका पैसा मतलब बैंक की संपत्ति, क्योंकि बैंक आपको पैसा देगा जब भी आप मांगोगे, ठीक है ना, जब भी आप मांगोगे डिमांड, इसलिए बोलते हैं डिमांड लायबिलिटी। जो सेविंग अकाउंट में पैसा होता है, जो करंट अकाउंट में पैसा होता है, उसको क्या बोलते हैं, डिमांड लायबिलिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डिमांड। जब भी डिमांड करोगे, जब भी एटीएम डालोगे, सरासर पैसा निकलेगा आपका, हाँ या ना, ठीक है, इसलिए इसको बोलते हैं बैंक की डिमांड लायबिलिटी। लेकिन बैंक का जो संपत्ति है, जो पैसा जमा है बैंक की संपत्ति है, एसेट है, तो बैंक का एसेट जब ये लेके भाग गए तो वो परफॉर्म नहीं कर रहा है, यानी उसका ब्याज तो क्या, मूलधन तो गया ही गया, ब्याज भी गया, ठीक है ना, और सब कुछ लेके भाग गया, इसलिए इसको कहते हैं नॉन परफॉर्मिंग एसेट या हिंदी में गैर निष्पादन संपत्ति, ठीक है ना, जिसका कोई निष्पादन नहीं हो पाया, जिसका कोई रिजल्ट नहीं आ पाया, उसको हम क्या बोलते हैं, नॉन परफॉर्मिंग एसेट, गैर निष्पादन संपत्ति, ठीक है ना। क्लियर है, वेरी गुड अंजलि, ठीक है ना, बहुत बढ़िया तरीके से आप समझ पा रहे हैं। तो राशनिंग कर देगा आरबीआई, बोलेगा सुन तुम्हें अंट पंट लोगों को क्या कर रहे हैं, ठीक है ना, है ना, <laughs> इतने अंट पंट लोगों को क्या कर रहे हो, तुम पैसा दे रहे हो यार। बैंक बोले हम मैं राशनिंग करूंगा, मैं साख की राशनिंग करूंगा, एक रुपए तुमको मैं अब दूंगा नहीं, बैंक को बोल रहे हैं। तो साख की राशनिंग कौन करता है, दादाजी। दादाजी बोल रहे हैं बेटा तुम बहुत इधर उधर पैसा उड़ा लिए है ना, ये घर खरीद लूंगा, ये कार खरीद लूंगा, कोई तो तेरा बिजनेस चल नहीं रहा है, पैसा ले लिया मेरे से तू, अब तेरा बिजनेस परफॉर्म नहीं कर रहा है, तो जब तेरा बिजनेस परफॉर्म नहीं कर रहा है तो अब तेरे को पैसा नहीं मिलेगा, साख की राशनिंग हो जाएगी। तो गुणात्मक उपाय करने के लिए जो है वो साख की राशनिंग जो है, साख की जो राशनिंग है वो करता है कौन? आरबीआई करता है। कहने का मतलब गुणात्मक उपायों के अंतर्गत जैसे मैं एक टीचर के रूप में आप लोगों को समझा रहा हूं, तो आरबीआई भी समझाता है कि देखो तुम लोगों को बहुत पिटाई सोटाई हो गई, तुम लोग लातों के भूत बातों से नहीं मानने वाले, लेकिन तुम लातों से भी नहीं मान रहे तो अब बात ही कर लेते हैं। तो बात के अंतर्गत क्या हो रहा है कि भैया तुम ठीक है एग्रीकल्चर सेक्टर को दो, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को दो, ठीक है ना, और दूसरा साख की राशनिंग, ठीक है, राशनिंग करो कि भैया आपकी ज़्यादा यदि आपका नॉन परफॉर्मिंग एसेट है तो आपको ज़्यादा पैसा नहीं मिलेगा, अब आप उतने में ही काम चलाओ, ठीक है। तीसरे नंबर पे क्या होता है, बैंक अपनी होशियारी मारते हैं, ठीक है ना, बैंक अपनी होशियारी मारते हैं। बैंक क्या करते हैं, जैसे बेस रेट से नीचे पैसा देना नहीं है तो बैंक क्या करते हैं, कुछ प्राइम कस्टमर को क्या बोलते हैं कि आपको हम बेस रेट से भी नीचे पैसा देंगे। जैसे जिनको बैंकों ने पैसा दिया, जो पैसा लेके भाग गए, उनको बेस रेट से भी नीचे में पैसा दे दिया, बोले चलो भाई रखे रहो। आजकल एक एमसीएल का एमसीएलआर करके पद्धति चल रही है, उसके बारे में आपको जानने की जरूरत नहीं है। मार्जिनिंग कॉस्ट लेंडिंग इसको बोलते हैं, इसको आपको जानने की जरूरत नहीं है। बस आप इतना समझिए कि बेस रेट अब खत्म हो गया है, बेस रेट की जगह एमसीएलआर आ गया है। इस वो मतलब वो ब्याज दर जिस पे बैंक पब्लिक को पैसा दे रहा है, ठीक है ना। तो बैंक बदमाशी करते थे, तो नैतिक दबाव बना रहा है कौन? आरबीआई, ठीक है। नैतिक दबाव कौन बना रहा है? आरबीआई, ठीक। नैतिक दबाव मॉरल सुएशन आरबीआई बना रहा है किसके लिए? बैंकों के ऊपर कि भैया देखो तुम बदमाशी कर रहे हो, तुमको मैंने बार बार समझा दिया कि मॉरल सुएशन कर रहा हूं मैं, नैतिक रूप से दबाव बनाने का प्रयास कर रहा हूं तुम्हारे ऊपर, सुधर गए तो ठीक है और नहीं सुधरोगे तो डायरेक्ट एक्शन होगा, प्रत्यक्ष कार्रवाई होगी। जैसे लक्ष्मी कोऑपरेटिव बैंक पुणे को क्या कर दिया आरबीआई ने, बंद कर दिया, बात ही नहीं मान रहा था, ठीक है ना, अभी अभी की घटना है तो उसको क्या कर दिया, बंद कर दिया। ऐसे बहुत सारे बैंकों के ऊपर डायरेक्ट एक्शन लेता है क्योंकि दादाजी के हाथ में छड़ी है, ठीक है। तो दादाजी यदि छड़ी घुमाएंगे तो पिताजी भी क्या हो जाएंगे बेटा, सुधर जाएंगे। आ रही बात समझ में? ठीक, thank you team COCO, आप लोगों का भी धन्यवाद कि आप हमारे साथ जुड़े हुए हैं और आज आपको पढ़ाने में हमें जो आनंद आ रहा है, जितना आनंद आपको आ रहा है उतना ही आनंद हमको आ रहा है बेटा, क्योंकि टीचिंग हमारा प्रोफेशन ही नहीं, टीचिंग हमारा पैशन भी है। इसी तरीके से अपना पैशन बनाइए पढ़ाई को और ज़बरदस्त नंबरों से क्या हुई है, पास हो जाइए। तो हमको मात्रात्मक उपाय समझ में आ गए, गुणात्मक उपाय समझ में आ गए, ठीक है ना, मात्रात्मक उपाय समझ में आ गए, गुणात्मक उपाय समझ में आ गए। अब देखना मेरी बात कि अब आपको नवीन उपकरण समझाने कौन आ रहे हैं। तीन उपकरण हमने देखे थे, एक तो पुरानी वाली छड़ी और एक नई वाली छड़ी। अब देखो राम जी छड़ी तो घुमाएंगे, भले ही रावण ज्ञानी था लेकिन रावण के अंदर क्या था, अहंकार था, ठीक है ना, गुस्सा हो जा रहा है, कभी भी उदार हो जा रहा है। लेकिन राम जी क्या थे, नवीन उपकरण समझाने आ रहे हैं एक नायक के रूप में, भगवान के रूप में नहीं। भगवान तो उनको मानते ही हैं लोग, और छत्तीसगढ़ के तो वो भांचा हैं और छत्तीसगढ़ के भांचा राम हैं, इसलिए उनको सब प्रणाम करते हैं। विभिन्न जाति विभिन्न धर्मों के लोग राम जी को क्या मानते हैं, भांचा मानते हैं। तो हमारे तो वो भांचा हैं, तो जो हमारे भांचा राम हैं वो हमको भांचा को बेटा बहुत ज़्यादा आदर सत्कार के साथ छत्तीसगढ़ में देखा जाता है, ठीक है ना। तो सात बजे शुरू हो जाती है बेटा क्लास, आज सात बजे शुरू होती है क्लास। आप याद नहीं भी देख पाए तो कोई बात नहीं, क्लास आपको रिकॉर्डेड मिल जाएगा, आराम से बैठ के देख लेना, ठीक है ना। तो क्विक रिवीजन करवाएंगे बेटा, क्विक रिवीजन करवाएंगे। पहले देखो साख नियंत्रण के उपाय। तो क्विक रिवीजन के अंतर्गत आप बोलो चलो क्विक रिवीजन करवा देते हैं, आपकी बात सुन लेते हैं। आप सभी को समझ में आ गया कि मौद्रिक नीति क्या होती है, सख्त मौद्रिक नीति, उदार मौद्रिक नीति। महंगाई बढ़ गई है, मुद्रास्फीति बढ़ गई है, यानी मार्केट में पैसे की तरलता बढ़ गई है, लोगों की डिमांड बढ़ गई है, उस तरलता को कम कराना है। उस तरलता को कम कराना है तो उस तरलता को कम कराने के लिए ब्याज दरों को बढ़ाना पड़ेगा, क्योंकि ब्याज दर बढ़ेगी तो लोग पैसा कम लेंगे, तो रेपो रेट बढ़ जाएगा, बैंक रेट बढ़ जाएगा, एमएसएफ बढ़ जाएगा, सीआरआर बढ़ जाएगा, एसएलआर बढ़ जाएगा, सब चीजें बढ़ जाएंगी। बस रिवर्स रेपो रेट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है ना, क्लियर है। जब मंदी है, रिसेशन आ गया है, तो वापस से इकोनॉमी को बढ़िया तरीके से चलाने के लिए क्या करना पड़ेगा, उदार होना पड़ेगा। दादाजी को बोले चलना यार, कम ब्याज दे देना इस बार, ब्याज ले ही रहे हैं, बिजनेस फैमिली है तो ब्याज तो लेंगे, लेकिन रेपो रेट को क्या कर देंगे, कम कर देंगे, और बैंक रेट को क्या कर देंगे, कम कर देंगे, सीआरआर को क्या कर देंगे, गुल्लक तोड़ देंगे बच्चे के लिए, ले बेटा, जैसे आपके माता पिता आपके लिए पैसा देते हैं क्योंकि आपके लिए उदार नीति अपनाते हैं, वैसे ही गुल्लक तोड़ देगा आरबीआई, सीआरआर भी कम होगा, एसएलआर भी कम होगा, और क्या कम होगा, एमएसएफ भी आपका कम हो जाएगा। किसके अंतर्गत, उदार मौद्रिक नीति के अंतर्गत, यानी इजी मनी पॉलिसी के अंतर्गत सारे रेट्स कम हो जाएंगे। बस रिवर्स रेपो रेट उल्टा चलेगा, ऊपर काम करेगा। बाकी तो आप सारी चीजें समझ चुके हैं। चयनात्मक साख स्वतंत्रता के अंतर्गत प्रियोरिटी सेक्टर लेंडिंग होती है, एग्रीकल्चर सेक्टर, हैंडीक्राफ्ट सेक्टर, है ना, इनको पैसा दिया जाता है। राशनिंग ऑफ क्रेडिट के अंतर्गत जो परफॉर्म नहीं कर रहे हैं, नॉन परफॉर्मिंग है, उनको क्या किया जाता है, ठीक किया जाता है। मॉरल सुएशन मतलब नैतिक दबाव बनाया जाता है, और प्रत्यक्ष कार्रवाई यानी डायरेक्ट एक्शन किया जाता है। अब नवीन उपाय को समझाने के लिए भांचा राम आए हैं और इस तरीके से आपको समझाएंगे लिक्विडिटी ट्रैप यानी तरलता संजाल। लिक्विडिटी ट्रैप, अब आप खुद समझ पा रहे होंगे, ट्रैप मतलब पकड़ लेना, ठीक है ना। मुसवा भागत रथे तेला धरे पर एक ठन का फंसाते हैं, पताल फंसाते हैं। पहले ऐसे ही करते थे, जब चूहा भागता रहता था उसको पकड़ने के लिए क्या करते थे बेटा, एक टमाटर फंसा देते, टमाटर को देख के चूहा तो ट्रैप हो जाता था। अब लिक्विडिटी ट्रैप कौन करना चाह रहा है आपका, आरबीआई करना चाह रहा है लिक्विडिटी ट्रैप। ये सारे जो उपकरण है वो तो चल रहे हैं, लेकिन लिक्विडिटी ट्रैप मतलब इतना जो पैसा है उसको खींचना चाह रहा है कौन, आरबीआई खींचना चाह रहा है। अब आरबीआई जब पैसे को खींचना चाह रहा है तो वो क्या करेगा, ठीक है ब्याज दर को वो क्या कर देगा, बढ़ा देगा, वो तो ठीक है, लेकिन अब आरबीआई क्या करेगा, बैंकों को बोलेगा कि जो सेविंग बैंक में तुम सौ रुपये के ऊपर तीन परसेंट ब्याज दर दे रहे थे ना, उसको तीन परसेंट मत दो, अब छः परसेंट करो, ठीक है ना, छः परसेंट करो।
छः परसेंट करो, मतलब बढ़ा दो ब्याज दर को, तो लोग क्या करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा पैसा अपना बैंकों में रखेंगे। इसको डिमांड लाइबिलिटी बोलते हैं। और आप सुने होंगे एफडी यानी फिक्स डिपॉजिट, आरडी यानी रिक्योरिंग डिपॉजिट। कहने का मतलब क्या है, पाँच लाख रुपए आपके पास आया एक साथ कहीं से भी, उसको आप बैंक में जमा कर दिए, ठीक, उसके ऊपर आपको बोलेगा कि पाँच साल बाद पाँच लाख का छः लाख हो जाएगा, ठीक है। जो एक लाख बढ़ रहा है ये, ये किसमें बढ़ रहा है बेटा, आपको ब्याज दर मिल रहा है फिक्स डिपॉजिट के अंदर। और आरडी किसको बोलते हैं, जिसका एक साथ पैसा नहीं है, तो महीने के महीने एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, ठीक है ना। पैसा कैसे छपता है? <laughs> पैसा, पैसा कैसे छपता है बेटा? पैसा नासिक और देवास में प्रिंटिंग जो करेंसी होती है, वहाँ जो प्रिंटिंग मशीन्स लगी होती है उसके अंतर्गत छपता है, कागज पे नहीं छपता। उसके लिए एक अलग प्रकार का क्या आता है, कागज आता है, जिसके लिए लकड़ी का भी प्रयोग किया जाता है। तो ये सब चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। क्या बता रहा हूँ, क्या कागज, पैसा कैसे छपता है, पैसा कैसे छापता नहीं, पैसा कैसे कमाया जाता है ये पूछो, ठीक है ना। तो एफडी के अंतर्गत जो है आपके पास एक साथ पैसा आया, आपने रख दिया, अब आपको पाँच साल बाद छः लाख रुपए देना पड़ेगा, क्योंकि बैंक बोले हैं, इसलिए टाइम में देना पड़ेगा, इसलिए इसको क्या बोलते हैं अपन, टाइम लाइबिलिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, टाइम लाइबिलिटी बोलते हैं, ठीक है ना। टाइम में आपको मिलेगा। आरडी भी जो है, आरडी पोस्ट ऑफिस जमा कराती है, आपके माता पिता भी करते होंगे, हर घर में, हर मिडिल क्लास फैमिली में करते हैं, एक हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, जितनी भी जिसकी कैपेबिलिटी है पोस्ट ऑफिस में जमा करते जाते हैं, और वो छोटा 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 पैसा बेटा बड़ा होकर निकलता है। जब भी आपको जरूरत पड़ेगी पैसा का, पैसे की, तो आपके माता पिता आपके लिए पैसा खर्चा करने को तैयार रहते हैं। कहीं ना कहीं उन्होंने डिमांड लाइबिलिटी मतलब यानी करेंट अकाउंट, सेविंग अकाउंट में पैसा दिया रहता है। मेरा एफडी है कितने लाख का, पाँच लाख का। अरे गजब, पढ़ाई लिखाई छोड़ दोगे क्या? तो एफडी है पाँच लाख का, तो पाँच लाख लिखो ना, पचास लाख थोड़ी लिखे हो। <laughs> पचास लाख रहता तो बोलता छोड़ दो। पाँच लाख का एफडी है, बहुत अच्छी बात है, अच्छी बात है इस पर। तो ये आपको टाइम लाइबिलिटी कहलाएगा, मतलब इसके बाद आपको पैसा देगी ही देगी कौन, सरकार, ठीक है ना। क्लियर है, ठीक है ना। कि इस बेस में छाप रही होगी उससे क्या मतलब है बेटा, यहाँ आओ ना, राम जी समझाने आए हैं, है ना। ये तुम यहाँ रॉकी, यहाँ राम जी देखो समझाने आए, तुमको नवीन उपकरण समझाने आए हैं। अब यही तो बात है, पीएससी में आपको क्या पढ़ना है ये इंपॉर्टेंट है। कुछ भी कुछ पढ़े जा रहे हो, नोट कैसे छपता है मैं देख के आ जाऊं, कहाँ छप गया, है ना, दो हज़ार का बंद क्यों हो गया, मोदी जी से पूछ के आऊँगा, पाँच एक हज़ार का बंद करके दो हज़ार का क्यों निकाले, ठीक, ये सारी चीज़ें आपसे पूछेगा। लिक्विडिटी ट्रैप क्या है, तरलता संजाल, हेलीकॉप्टर ड्रॉप मनी क्या है, हेलीकॉप्टर होवर मनी क्या है। तो ध्यान से सुनना, ब्याज दर को तो बढ़ा दिया, लेकिन सेविंग दर को, यानी सेविंग अकाउंट में रख रहे हो तो ज़्यादा पैसा आपको परसेंटेज मिल रहा है, आप एफडी में रख रहे हो पैसा तो आपको ज़्यादा परसेंटेज मिल रहा है, खूब पैसा आपको मिल रहा है, ठीक है ना, खूब पैसा मिल रहा है आपको, ठीक। तो यहाँ पे खूब पैसा, अरे क्वेश्चन बाद में पूछना है यार, कितनी क्लास हो गई, पहले पढ़ ले कोई यार कितनी क्लास हो गई, बाद में देख लेना प्लेलिस्ट में कितनी क्लास हो गई, जो समझा रहे हैं उसको समझ ले, ठीक, तरलता संजाल के अंतर्गत क्या हो रहा है, आरबीआई ब्याज दर को बढ़ा रही है, ठीक है, ब्याज दर को बढ़ा रही है। सेविंग अकाउंट में आपको ज़्यादा ब्याज मिल रहा है, एफडी में ज़्यादा ब्याज मिल रहा है, मतलब लोग अब क्या करेंगे, बैंकों में खूब सारा पैसा रखेंगे, ठीक है ना, बैंकों में खूब सारा पैसा रखेंगे लोग, यानी लिक्विडिटी ट्रैप हो गई। मार्केट से तरलता जो थी, जो पैसा पानी की तरह बह रहा था, तरल की तरह बह रहा था, उसको रख लिया किसने, आरबीआई ने अपने पास में रख लिया पैसे को। और आरबीआई ने जब पैसा को रख लिया तो पूरे लिक्विडिटी को ट्रैप कर लिया। और ये कब करेगा आप सभी बता सकते हैं, कब, जल्दी से कमेंट करिए। महंगाई बढ़ेगी तब लिक्विडिटी ट्रैप प्रयोग किया जाएगा या मंदी के समय में, जल्दी बताओ फटाफट। महंगाई के समय में कि मंदी के समय में, कब लिक्विडिटी ट्रैप करना चाहेगी सरकार, जो सरकार आरबीआई है, कब पैसे को खींचना चाहेगी, महंगाई बढ़ी हुई है या मंदी है, कब, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ फटाफट। जब महंगाई बढ़ी हुई है तब जाके आरबीआई तरलता को खींचना चाहिए, लिक्विडिटी को क्या करना चाहेगी, ट्रैप करना चाहेगी। वेरी गुड, ठीक है ना। तो तरलता संजाल का प्रयोग कब करेगी, नवीन उपकरण है ये। नवीन उपकरण क्यों है, क्योंकि पहले तो सारे जो मात्रात्मक उपकरण है, गणात्मक उपकरण है, उसमें ब्याज दर को क्या कर रहे थे, खाली बढ़ा रहे थे। यहां क्या कर दिए, अब ब्याज दर को बढ़ा नहीं रहे हैं, जो ब्याज मिल रहा था सेविंग अकाउंट में, एफडी पे, उसमें आपको ज़्यादा पैसा मिलेगा। आप बैंक में ज़्यादा पैसा रखोगे, पैसा अपने पास कम रखोगे तो डिमांड कम होगी, तो महंगाई भी कम होने लगेगी। अब दो चीज़ सुनना, हेलीकॉप्टर ड्रॉप मनी, इसको हिंदी में भी यही बोलते हैं, और हेलीकॉप्टर होवर मनी, क्योंकि ये फॉरेन का कॉन्सेप्ट है। तो हेलीकॉप्टर ड्रॉप मनी का मतलब क्या है, ड्रॉप करना मतलब पैसा गिराना। आपने देखा होगा कहीं भी आपदा आती है, है ना, तो राहत कार्यों के माध्यम से फूड पैकेट गिराए जाते हैं, ठीक है ना। तो जहां भी मंदी आई है, मान लो मार्केट में क्या है, मंदी है, लोगों के पास पैसा नहीं है, तो हेलीकॉप्टर से ड्रॉप करेगी कौन, सरकार। तो इसके लिए सरकार को बुलाता है कौन, आरबीआई, ठीक है। आरबीआई बोलता है देखो सरकार, मैं तो पैसा देना चाहता हूं, मैं तो लोगों के हित में काम करना चाहता हूं, लेकिन मैं पिता हूं, मैं पैसा कमाता हूं, मैं बच्चे के लिए सोचता हूं, लेकिन वो तुमसे ज़्यादा जुड़ा हुआ है, वो माता से ज़्यादा जुड़ा हुआ है, मतलब पब्लिक किससे ज़्यादा जुड़ती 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 आरबीआई से नहीं जुड़ती, सरकार से जुड़ती है। बोले तुम अपने माध्यम से ये लो पैसा रखो, अपने बच्चों को पैसा दे दो, ठीक है ना, अपने बच्चों को पैसा दे दो, उनके पास पैसा कम है। तो गवर्नमेंट क्या करती है बेटा, प्रधानमंत्री किसान न्याय योजना, राजीव गांधी किसान न्याय योजना, नाम किसका होता है, सरकार का, लेकिन पैसा उनको कौन दे रहा है, आरबीआई दे रही है, क्योंकि मंदी है, किसानों के पास पैसा नहीं है, इसलिए कर्ज माफी कर दो। पैसा कौन दे रहा है, बैंक दे रहे हैं, लेकिन सामने नेताजी लोग सामने खड़े हो जाते हैं कि पैसा तो कौन बांट रहा है, हम बांट रहे हैं, ठीक है ना। क्लियर है कि नहीं, ठीक। इसलिए जब भी महंगाई बढ़ेगी तब लिक्विडिटी ट्रैप होगा, तरलता संजाल होगा, और जब रिसेशन है, जब मंदी है, जब लोगों के हाथ में पैसा नहीं है, या मान लो किसानों के हाथ में पैसा नहीं है, इधर नॉर्मल मार्केट ठीक चल रहा है लेकिन किसानों की स्थिति खराब है क्योंकि मौसम की मार है, तो हेलीकॉप्टर ड्रॉप मनी के माध्यम से आपदा राहत कोष के माध्यम से आरबीआई गवर्नमेंट के थ्रू पैसा दिलवा देगी। किसको? लोगों को। हेलीकॉप्टर से पैसा नहीं गिराया जाता है बेटा, हेलीकॉप्टर से पैसा नहीं गिराया जाता है। पैसा गिराया जाएगा हेलीकॉप्टर से तो पूरा बोहा ही होती होती, ठीक है ना। पैसा नहीं गिराया जाता है, वो बोलने की बात है। हेलीकॉप्टर ड्रॉप मनी का मतलब ये है कि लोगों के अकाउंट में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर किया जाता है, प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण किया जाता है। यदि आपका बैंक में अकाउंट है तो आपको पैसा मिलना ही मिलना है। क्लियर है कि नहीं? ठीक, तो हेलीकॉप्टर ड्रॉप मनी समझ में आ गया। और होवर है ना, आजकल नोनी मन सुखाते हैं बाल ला, है नहा के आते हैं तहाँ सुखाते हैं, ऐसे ऐसे खींचते हैं। वो क्या करता है, मॉइस्चर को खींच लेता है। क्या बोलते हैं उसको, बाल सुखना <laughs> छत्तीसगढ़ी में, ठीक, क्या बोलते हैं उसको, मुझे नहीं पता भैया, मैं तो बाल ही नहीं बचे हैं, मैं क्या सुखाऊंगा। ठीक, क्या बोलते हैं जल्दी बताओ। होवर, उसको होवर बोलते हैं, है ना। मजा आ गया बाबा का आते, ठीक है। तो देखो होवर बोलते हैं, होवर मतलब खींचने वाली मशीन, है ना, होवरक्राफ्ट खींचने वाले, होवरक्राफ्ट नहीं बोलते उसको, वो बोलते हैं, हाँ हेयर ड्रायर बोलते हैं, ठीक है। हेयर ड्रायर बेसिकली होवरक्राफ्ट का काम करता है, होवर मतलब खींचने का काम करता है, ठीक है ना। पूरा देखो, पूरा पैसा मार्केट में था, खूब पैसा था, पूरा काला धन, काला धन आही, काला धन आही, है ना। विजय क्या फिर छोड़ो, ये किसका वर्ड था, काला धन आही, काला धन आही। रामदेव बाबा बड़ा काला धन के लिए बात करते थे, ठीक है ना, कि काला धन जो है वो पूरे मार्केट में है। काला धन का मतलब क्या है? काला धन वो धन नहीं है, काला धन वो धन है जो बैंक की निगरानी से बाहर है, ठीक है ना। आपके बैंक अकाउंट में जो भी धन है वो कहीं से भी आप कमाए हो, वो सफेद धन है। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर आपके बैंकों को क्या दोगे, ब्याज दोगे। लेकिन काला धन वो धन है जो बैंकिंग प्रणाली से बाहर है। कई किताबों में आपको कई प्रकार की डेफिनेशन मिलेगी, उलझोगे, बस यहाँ सुलझ जाओ। काला धन वो धन है जो आपको डायरेक्ट मिल रहा है नीचे से, यानी बैंक अकाउंट में कोई नहीं लेता काले धन को। अकाउंट कहां से लेते हैं? नीचे सूटकेस से लेते हैं। काला धन का मतलब है, ब्लैक मनी का मतलब है जो पैसा बैंकिंग ट्रांजैक्शन में दिखाई नहीं दे रहा है, जिसके ऊपर कोई ब्याज नहीं लग रहा है। कोई कहां छुपा के रखा था? छत के ऊपर कोई छुपा के रखा था, कोई जमीन के नीचे छुपा के रखा था, कोई खेत में छुपाए रहीस, कोई गाड़ी की तरी में छुपाए रहीस। 8 नवंबर 2016 को मोदी जी आए और बोले 500 और 1000 के नोट अब नहीं चलने वाले, अब बंद हो गए। होटल में खाना खा रहे हैं लोग बाग, पाँच पाँच सौ का नोट रखे हुए जेब में हैं। <laughs> बोले ये चलेगा नहीं तो खाने का बिल कहाँ से खड़े गए? सब लोग घेर के खड़े हो गए होटल वाले, बोले देखो ये नोट वोट अब चलेगा नहीं 500 1000 का, क्योंकि अब ये लीगल टेंडर नहीं है, नोटबंदी, डीमोनेटाइजेशन। और मोदी जी ने कौन सा सुनाया था, मोदी जी बढ़िया बढ़िया सुनाते हैं, बोले अन्यायोपार्जितम द्रव्यम दश वर्षाणि तिष्ठति प्राप्ते एकादशे वर्षे समूलम च विनश्यति। कहने का मतलब चाणक्य की बात कर रहे हैं। चाणक्य कब बोला था? जब राजतंत्र था, अभी तो लोकतंत्र आ गया। उनका कहना यह था चाणक्य का कि आप जो 10 वर्षों में पैसा कमाओगे वो 11वें वर्ष में ब्याज सहित निकल जाएगा। कहाँ निकल रहा है भैया? लोग लंबा लंबा पेटी फंसा के बैठे हुए हैं। नोटबंदी के बाद भी जो लोग थे उन्होंने कहीं ना कहीं से रास्ता निकाल लिया, अपने वर्कर के नाम पे, किसी के नाम पे बैंकों में पैसा डाल दिया। लेकिन हाँ, इतना तो है कि हेलीकॉप्टर होवर मनी के माध्यम से, यानी डीमोनेटाइजेशन क्या है, हेलीकॉप्टर होवर मनी, पूरा पैसा खींच लिया, पाँच सौ हजार का नोट चल ही नहीं रहा, अब आपको बैंक में जमा कराना ही पड़ेगा, ठीक है। नहीं आपके पास में नहीं है दिखाने के लिए, तो बोले वो शिवाजी द बॉस बोले एक करोड़ तुम, एक करोड़ हमको दो, पचास लाख आपका, पचास लाख मेरा, नहीं तो इनकम टैक्स का, ठीक है। तो सब लोगों ने लेके गए और अपनी अपनी ब्लैक मनी को क्या बना लिया, व्हाइट मनी बना लिया। तो इसको बोलते हैं बेटा हेलीकॉप्टर होवर मनी। ये आज तक जो है भारत में तीन बार हुआ है। और डिमोनेटाइजेशन, और डिमोनेटाइजेशन एक प्राइम एग्जांपल है हेलीकॉप्टर होवर मनी का कि कैसे पैसे को खींचा जा सकता है। क्लियर है कि नहीं? तो हेलीकॉप्टर होवर मनी समझ में आ गया आपको, हेलीकॉप्टर ड्रॉप मनी समझ में आ गया, तरलता संजाल समझ में आ गया। ये नवीन उपकरण है, ये नवीन उपकरणों में जो लिक्विडिटी ट्रैप और हेलीकॉप्टर होवर मनी है उसका सरकार कब इस्तेमाल करेगी आरबीआई? जब क्या बढ़ी होगी, महंगाई बढ़ी होगी, जब मुद्रास्फीति बढ़ी होगी। और हेलीकॉप्टर ड्रॉप मनी जब मंदी रहेगी, जब रिसेशन रहेगा तब। ठीक है मित्रों, समझ में आ रहा है कि नहीं भाइयों बहनों? ठीक है, क्लियर हुआ सब चीजें बढ़िया तरीके से। अब हम अपनी आखिरी बात पे आएंगे। आखिरी बात मतलब आज की आखिरी बात, आज के टॉपिक की आखिरी बात कि सर असल में मौद्रिक नीति बनाता कौन है? आपने तो बताया था कि आरबीआई बनाता है, ठीक बात है, आरबीआई बनाता है, लेकिन आरबीआई बनाता है नहीं, आरबीआई बनाता था। आजकल सवाल पूछता है तो क्या आरबीआई दिया हुआ है ऑप्शन में, तो आरबीआई तो मानना ही पड़ेगा ना, मौद्रिक नीति बनाता है। लेकिन 2016 में एक कमेटी आई जिसको हम क्या बोलते हैं, मौद्रिक नीति समिति, Monetary Policy Community, ठीक है ना, Monetary Policy Community आई बेटा। और Monetary Policy Committee में तीन मेंबर सरकार के, तीन मेंबर आरबीआई के, तीन मेंबर सरकार के, तीन मेंबर आरबीआई के, किसी को भी सरकार भेज सकती है जिसको चाहे, ठीक है ना। और तीन मेंबर आरबीआई के रहेंगे। सीधी सी बात है, पैसे का मामला है तो आरबीआई के जो गवर्नर हैं कौन है अभी, शक्तिकांत दास, उन्हीं के हाथ में आरबीआई की शक्ति है और वही इसके क्या होंगे, चीफ होंगे। तो Monetary Policy Committee को, मौद्रिक नीति समिति को कौन हेड करता है, आरबीआई के गवर्नर हेड करते हैं, ठीक है ना। और यही जो है वो मौद्रिक नीति का क्या करती है अब? निर्माण करती है, मौद्रिक नीति की समीक्षा करती है। लेकिन जैसा जो प्रश्न आता है वो यदि आपको Monetary Policy Committee दिया है तो बिल्कुल आप लगाएंगे कि मौद्रिक नीति की समीक्षा कौन करती है? मौद्रिक नीति समिति करती है। लेकिन जो आर मौद्रिक नीति का निर्माण बोलेगा तो क्या बोलेंगे? आरबीआई, क्योंकि आरबीआई के अंडर में ही कौन है बेटा? मौद्रिक नीति समिति है। 2016 तक मौद्रिक नीति का निर्माण और समीक्षा दोनों कौन करता था? आरबीआई करता था। 2016 में क्या आ गया? Monetary Policy Committee आ गई। ये हर दो महीने में मुलाकात करती है और हर दो महीने में देखती है कि सख्त मौद्रिक नीति अपनानी है कि उदार मौद्रिक नीति अपनानी है। कहने का मतलब मुद्रास्फीति आई हुई है तो क्या करेगी? सख्त मौद्रिक नीति अपनाएगी, और मंदी आई हुई है तो क्या करेगी? उदार मौद्रिक नीति अपनाएगी। ठीक है ना। हर दो महीने में मिलती है। लास्ट जो मिली थी वो कब मिली थी? 7 दिसंबर 2022 को, मतलब अभी कुछ दिन पहले। ठीक, अब इसमें क्या की बेटा पता है आपको, रेपो रेट को 35 बेस पॉइंट, बेस पॉइंट से रेपो रेट बढ़ता है, 35 बेस पॉइंट से बढ़ा दी, 35 बेस पॉइंट से कितना हो गया? 6.25% हो गया रेपो रेट। ठीक है ना। ये आपको याद करने की जरूरत नहीं है, तो हर दो महीने में बदलेगा। ठीक है ना, ये हर दो महीने में बदलेगा आपका। ठीक है, अभी का क्या इतना है? 6.25%। बस अपने को देखना है कि ट्रेंड क्या चल रहा है, क्यों सरकार जो है बार बार और लगातार, और मेंस में क्वेश्चन आएगा ही, पीएससी के मेंस में क्वेश्चन आएगा ही, जान लेना कि लगातार क्यों अपनी बाई मंथली Monetary Policy बोलते हैं। बाई मंथली क्यों? क्योंकि हर दो महीने में Monetary Policy बना रही है। बाई मंथली Monetary Policy में क्यों सरकार जो है क्या करती है? रेपो रेट को बढ़ाती है, तो बढ़ाई जा रही है क्योंकि महंगाई बढ़ी हुई है, मुद्रा स्फीति बढ़ी हुई है, ब्याज दर को बहुत कम कर दिए थे कोरोना के बाद में, तो लोगों के हाथ में पैसा ज़्यादा आ गया, फिर वही ब्लैक मनी दबाना शुरू कर दिए लोग। 1000 का नोट, अब आपको 2000 का नोट मार्केट में दिखाई नहीं देगा, सारे के सारे क्या कर लिए हैं? दबा दिए हैं 2000 के नोट को बेटा। ठीक है ना, 2000 के नोट को दबा दिए हैं। और यही एक कारण है कि जिसके कारण से आरबीआई महंगाई को नियंत्रित करने के लिए बार बार लगातार लगभग 6 बाई मंथली Monetary Policy से सरकार लगातार रेपो रेट को बढ़ाई जा रही है। बैंक दर और एमएसएफ की बात करूं तो 6.50 पे बैंक दर है और एमएसएफ में मैंने आपको बताया था बैंक दर हमेशा इससे क्या रहेगी? ज़्यादा रहेगी। बैंक दर एमएसएफ दोनों 6.50 अभी 7 दिसंबर वाली बाई मंथली Monetary Policy के अंतर्गत। और सीआरआर की बात करें और एसएलआर की बात करें तो 4.50% और 18% ये है। ठीक है ना। सीआरआर जो होता है वो पूरा कैश में रखना होता है आरबीआई के पास, और एसएलआर जो होता है कैश के साथ साथ उसमें क्या रहता है? सोना भी रहता है। ठीक है, और क्या रहता है? गवर्नमेंट की सिक्योरिटीज भी रहती है। तो एसएलआर में कैश रहेगा, सोना रहेगा, गवर्नमेंट की सिक्योरिटी रहेंगी। सीआरआर में ज़्यादा क्या रहेगा आपका? कैश रहेगा। सीआरआर अभी 4.50% है, एसएलआर 18% है, दोनों गुल्लक हैं। एसएलआर बैंक के पास, बैंक का एक गुल्लक आरबीआई के पास, जिसको अपन क्या कहते हैं? सीआरआर। क्लियर हो रही है चीज़ें यहां तक आपको? ठीक है ना। हाँ, <laughs> चलो ठीक, बढ़िया बढ़िया कमेंट आ रहे हैं यहाँ पे, मतलब आप आनंद ले रहे हैं और इससे हमारे लिए आनंद की क्या बात हो सकती है, यही हमारे लिए बड़ी बात है, ठीक है ना। अब देखेंगे, अब यूपीएससी कोई हवा नहीं है, ठीक है। यूपीएससी के सवाल अब अभी अभी हम हल करेंगे और उसके बाद आप 20 क्वेश्चन हल करने जाएंगे, ठीक है ना। देखो आप सभी के सभी बताना, खूब खुद बताना कि इसमें कौन सा आपका ऑप्शन होगा, फटाफट कमेंट करते जाना। The term margin standing facility, net demand and time liability, ये यूपीएससी 2014 का क्वेश्चन है, ये बताइए किससे रिलेटेड है, है ना, कौन सा ऑप्शन होगा बताइए। बैंकिंग से है, कम्युनिकेशन से है, मिलिट्री से है, सप्लाई और डिमांड, एग्रीकल्चर, किससे है जल्दी बताओ फटाफट। Margin standing facility rate, MSF जिसको हम बोलते हैं, नेट डिमांड टाइम लायबिलिटी, है ना, बताओ जल्दी बताओ कौन सा होगा ऑप्शन नंबर। डर गए का, यही तो बात है, छत्तीसगढ़िया मन डरा जाते गा, काबर डरा, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ फटाफट। A A A, very good, yes very good, A A. देखो आप बना पा रहे हैं क्वेश्चन को बेटा, कॉन्सेप्ट क्लियर, और यही कंपटीशन Community की टीम आपको बताना चाहती है कि क्वालिटी यदि है आपके अंदर, ठीक है ना, तो आप यदि मेहनत कर सकते हैं तो हम आपको वो क्वालिटी देंगे जहां आप न सिर्फ CGPSC बल्कि यूपीएससी के लेवल पे भी जाएंगे और यहीं से जाएंगे, छत्तीसगढ़ में बैठे बैठे जाएंगे, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है यूपीएससी की तैयारी से के लिए, यहीं से आपकी तैयारी होगी। सेकंड आ रहा है यूपीएससी 2014 में एक और क्वेश्चन आया था, in the context of Indian economy which of the following is the purpose of statutory reserve requirement. मैंने आपको बताया था इसके अंदर कौन कौन सा आएगा, एसएलआर और सीआरआर, ये दोनों चीजें आएंगी, ठीक है ना। ये क्या है, ये आपसे पूछ रहा है, ये पर्पस क्या है इसका, गुल्लक का पर्पस क्या है आप बताइए। To enable the central bank to control the amount of advances a bank can create, यानी क्या बोल रहा है कि आरबीआई को ये पावर देता है क्या कि बैंक कितना पैसा रख सकते हैं। To make the people deposit bank with with bank safe and liquid. देखो बैंक में पैसा कब सेफ रहेगा, जब बैंकों के पास में गुल्लक रहेगा, तो ये वाला ऑप्शन तो आ ही गया आपका, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर टू तो आ गया। अब देखो जब ऑप्शन नंबर टू आ गया तो जहां टू नहीं है उसको काट दो, तो ये वाला तो ऑप्शन चला गया आपका, ठीक है ना। अब हम देखते हैं क्या, टू मेक पीपल, हाँ ये हो गया, to prevent the commercial bank from making excessive profit, ठीक है ना, तो ये नहीं हो सकता, एक्सेसिव प्रॉफिट से क्यों रोकेंगे हम, तो ये भी चला गया और ये भी चला गया, यानी ऑप्शन क्या हो जाएगा वन एंड टू। तो to enable the central bank to control the advance, मतलब कंट्रोल करके रख रहा है। एक गुल्लक क्यों रखा है, सीआरआर क्यों रखाया है बैंकों ने आरबीआई के पास में, ताकि वो गुल्लक के माध्यम से पब्लिक का पैसा सेफ रख सके। आरबीआई नियंत्रण कर रहा है, दादाजी है, ठीक है ना, इसलिए जो है ऑप्शन वन एंड टू। देखो बहुत अच्छे तरीके से आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है। आप ये यूपीएससी के सवालों को हल कर रहे हैं जो आ चुके हैं यूपीएससी में। An increase in the bank rate, बताओ बैंक रेट कब बढ़ेगा, जल्दी बताइए, बैंक रेट कब बढ़ेगा, इजी मनी पॉलिसी में कि टाइट मनी पॉलिसी में? बैंक रेट कब बढ़ेगा, इजी मनी पॉलिसी में कि टाइट मनी पॉलिसी में?
कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा कि डी होगा? ये तो नहीं होगा, पक्का पता है। बैंक रेट बढ़ रहा है, इंक्रीज हो रही है, मतलब क्या आएगा? सी या डी? इसका बताओ आंसर। हाँ, पिछले वाले का सब लोग सही आंसर दे रहे हैं, वेरी गुड बेटा, B, very good very good, ठीक। चलिए, central bank is following easy money policy या टाइट मनी पॉलिसी, बताइए। उदार मौद्रिक नीति में या टाइट में कब बैंक बढ़ाएगा? D D D, yes, central bank is following a tight money policy, very good, बहुत बढ़िया। देखिए किस तरीके से आप आराम से चीज़ों को समझ रहे हैं। जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो बस यहाँ डराते हैं बेटा लोग, है ना, यहाँ कुछ लोग हैं जो आपको डराने का काम करते हैं। डरना नहीं है, डरना नहीं है। Competition Community आ गया है आपके लिए कि आपको साथ में लेके चलेगा, आपको आप मेहनत करेंगे और आपको वो क्वालिटी मिलेगी कि आप ज़रूर सफल होंगे, ठीक है ना। जो यहाँ पे बिजनेस चल रहा है उसको हम बच्चों के लिए काम करने आए हैं बेटा, और इसीलिए हमारे एक कोर्स चल रहा है और इसीलिए हम सब आपके लिए काम कर रहे हैं, चाहे फिर वो कोमल सर हो, चाहे मयूर सर हो, चाहे परितोष सर हो, चाहे पूरी COCO की टीम हो, हम सब के सब आपके लिए ही, आपके लिए ही, स्टूडेंट लोगों के लिए ही काम कर रहे हैं। और जल्द ही Bilaspur में हमारी ऑफलाइन क्लासेस भी मंगला चौक में शुरू होने वाली है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। तो which of the following statement is regarding the monetary policy committee? अभी अभी मैंने आपको बताया था मौद्रिक नीति, है ना। बताइए मौद्रिक नीति जो समिति है वो बनी, उसके लिए करेक्ट क्या है? It decide the RBI benchmark interest rate, बताइए करेगी क्या? हाँ, ये आरबीआई के इंटरेस्ट रेट को डिसाइड करने के लिए। बारह मेंबर की है क्या? नहीं, कितने मेंबर हैं? छह मेंबर है सर, आपने बताया था, तीन सरकार के और तीन किसके? आरबीआई के। और चेयरमैन यूनियन फाइनेंस मिनिस्टर रहेगा क्या? नहीं सर, कौन रहेगा? आरबीआई का गवर्नर रहेगा। तो बताइए कि कौन सा आंसर सही होगा? तो option number A, option number A ही सही होगा। वेरी गुड पूजा, आपका सही है, ठीक है ना, क्लियर है कि नहीं? ठीक है ना। चलिए, तो अभी बेटा, तो अभी तो हम रायपुर में, भिलाई में कक्षाएं संचालित कर रहे हैं, Bilaspur राजनांदगांव में जल्दी शुरू होने वाली है। बाकी हम आपसे ऑनलाइन तो जुड़ ही रहे हैं, पूरे छत्तीसगढ़ के बच्चों से हम जुड़ पा रहे हैं, और यही हमको आनंद आता है कि यहाँ लाइव क्लास के माध्यम से इतने हज़ारों बच्चों से हम एक साथ जुड़ पाते हैं। क्लियर है कि नहीं आप सभी को? ठीक है ना। चलिए, तो हम आपके हित में काम कर रहे हैं, हमारा हित ये होगा कि आप अपना काम अच्छे से करें, बस आप अपनी पढ़ाई अच्छे से करते रहें। आप अपनी पढ़ाई अच्छे से करेंगे तो चाहे CGPSC हो चाहे फिर यूपीएससी हो, सारे प्रश्न आपसे बनेंगे। और अगला क्वेश्चन जो आ रहा है वो क्या आ रहा है कि Reserve Bank of India decrease the statutory liquidity ratio base base point से। अरे बेस पॉइंट से ही बढ़ता और घटता है। ये बताओ कि एसएलआर कम हो गया, यानी गुल्लक में पैसा कम हो गया, तो बताओ क्या हो रहा है, क्या होगा? जीडीपी से कोई लेना देना नहीं है, इंस्टीट्यूशनल फॉरेन से कोई लेना देना नहीं है। शेड्यूल कमर्शियल बैंक में cut their lending rate, lending rate को कट कर रहे हैं क्या भाई? एसएलआर कम हो रहा है। और देखो इसको देखो, it may drastically reduce the liquidity to banking system, यानी एसएलआर यानी आप गुल्लक में पैसा क्या कर रहे हो, कम कर रहे हो। गुल्लक में यदि आप पैसा कम कर रहे हो तो ये बताओ कि लिक्विडिटी तो बढ़नी नहीं चाहिए, तो ये रिड्यूस ये वाला भी नहीं होगा, ये वाला आंसर होगा शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक, यानी अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक जो है, अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक में कट देयर लेंडिंग रेट। कहने का मतलब क्या है, एसएलआर कम हो रहा है, यहां आपको दिखाई दे रहा है, तो आरआर भी कम होगा, यानी रेपो रेट भी कम होगा, बैंक रेट भी कम होगा, एमएसएफ भी कम होगा, सीएलआर भी कम होगा, एसएलआर भी कम होगा। तो यहां बेटा ऑप्शन सी होगा, शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक में कट देयर लेंडिंग रेट्स होगा, ठीक है ना, ऑप्शन नंबर सी, यानी लेंडिंग रेट को कम करेंगे शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक, ठीक है ना। सी सी जिनका आंसर है बहुत सही है। देखो ये क्या बोल रहा है, लिक्विडिटी को रिड्यूस करेगा बोल रहा है, मतलब तरलता को कम करेगा। भैया आप गुल्लक में पैसा कम होगा तो तरलता तो बढ़ेगी ना, गुल्लक में पैसा कम होगा मतलब हाथ में पैसा ज्यादा आएगा, तो तरलता बढ़नी ही बढ़नी, कम होने का कोई सवाल पैदा नहीं होता, ठीक है ना। It may drastically reduce the liquidity to the banking system. Clear है आप सभी को ये बात? चलिए तो लास्ट क्वेश्चन हम देखेंगे, यूपीएससी 2015 में आया हुआ था। आप सब के सब फटाफट आंसर देंगे। प्रियोरिटी सेक्टर लेंडिंग जिसके बारे में हमने बात की थी नैतिक के अंतर्गत, उसमें जो है ये किसके अंतर्गत आएगा, किसको किसको पैसा देगा, एग्रीकल्चर को, माइक्रो स्मॉल, वीकर सेक्शन, या इनमें से सब कब, सब कोई बताएंगे कौन सा होगा। एग्रीकल्चर क्षेत्र को, माइक्रो स्मॉल इंडस्ट्रीज मतलब वही जो मैन्युफैक्चरिंग वगैरह कर रहे हैं, वीकर सेक्शन जो कमजोर लोग हैं, इनमें से सब किसको देगा प्रियोरिटी सेक्टर लैंडिंग के अंतर्गत, सिलेक्टिव क्रेडिट कंट्रोल के अंतर्गत, जल्दी बताइए। डी, वेरी गुड, दुर्गावती का आंसर आ गया है, आपका आंसर सही है बेटा। ऑल ऑफ द अबव आपने यूपीएससी का प्रश्न सॉल्व कर लिया है, ठीक है। न सिर्फ एग्रीकल्चर को बेटा बल्कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर को भी देगा, माइक्रो स्मॉल इंटरप्राइजेस को भी देगा, याद रखना, और वीकर सेक्शन को भी देगा, जिनके पास पैसा नहीं है उनको भी अंत्योदय अन्न योजना है ना, प्रधानमंत्री किसान न्याय योजना, सबको तो दे रहे हैं पैसा सरकार जो है। डी ये यस। तो आनंद आया हो, यदि आनंद नहीं आया हो तो मत करना भैया, लेकिन यदि आनंद आया हो तो इस वीडियो को, मैं बोलता नहीं हूं लेकिन फिर बोल रहा हूं, आनंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें और लाइक करने ज़्यादा शेयर करें। जिस भी आप अपने स्टूडेंट से प्यार करते हैं, जो अपना आपका दोस्त है, जिसको चाहते हैं कि आपको इस तरीके की चीज़ें यहाँ पे Bilaspur से मिल सकती हैं, छत्तीसगढ़ में मिल सकती हैं, जिसको आपको लगता है देना चाहिए, उनको ज़रूर शेयर करना बेटा ये वीडियो। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो, नहीं लगा तो बिल्कुल मत करना, मैं बोल रहा हूँ नहीं लगा हो तो बिल्कुल मत करना, ठीक है ना। और बताइए आपको कि ये लेक्चर आज आपको समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है ना। आनंद आया होगा, नहीं तो पढ़ाना छोड़ देंगे, बोले थे बेटा, है ना। एक बार जो हमने कमिटमेंट कर दी तो फिर कर दी, ठीक।
अच्छा लगा बेटा, हमको भी बहुत अच्छा लगा, अद्भुत आनंद की अनुभूति हमको भी हुई, ठीक है। लाइक देखो बेटा, लाइक करने का मतलब ये नहीं, लाइक करने का मतलब आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाओ, लाइक करोगे तो जो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच, बात पहुंचती है। और मैं इस ज्ञान को अपने अंदर ही सीमित रखता, मेरे को बड़ा आनंद आता था जब मैं ऐसे पढ़ता था, तो मेरे को बड़ा मज़ा आता था कि मैं राम रावण के तहत पढ़ता था, मैं सोचता था चीज़ों को, ठीक है ना। और ये पढ़ाते पढ़ाते ही आया है, ठीक है ना। तो मैं इस चीज़ को अपने अंदर सीमित रखता यदि, तो बताओ मेरे को खुद आनंद की अनुभूति होती। आज जितने लोग इससे जुड़े हुए हैं सबको मज़ा आ रहा है। तो ज्ञान जो है बेटा बांटने से बढ़ता है, है ना। पैसा का तो नहीं पता, लेकिन ज्ञान जो है बांटने से बढ़ता है, इस बात की तो गारंटी है। इसलिए रावण जो था उसने अपने ज्ञान को अपने अंदर ही रखा, अहंकारी था, अपने पास ही रखा, दे नहीं पाया। इसलिए आज रावण को हम ले आए, चल भैया तू भी कुछ ज्ञान दे दे, बड़ा ज्ञानी था, ज्ञानी था, ऐसा सुनने को आता है, ठीक है ना, है ना। देशभक्ति गीत तो नहीं बेटा, एक छत्तीसगढ़ी गीत जरूर आपको सुनाऊंगा मैं, ठीक है। लेकिन एक ज़रूरी सूचना ये है कि आपको 20 क्वेश्चन का एक टेस्ट मिलेगा Competition Community के App पे, और यदि आपको अच्छा लगा हमारा प्रयास और हमारी क्लास तो फटाफट जाइए App पे और क्या दे करके आइए, टेस्ट दे करके आइए। मैं अभी के अभी पानी पी के आऊँगा, तो कोई पानी नहीं दिया यार, पानी पी के आऊँगा अभी और फिर आपको टेस्ट का रिजल्ट बताऊंगा, ठीक है ना। क्लियर है कि नहीं? तो गाना सुना देता हूँ आपको, ठीक है। कि मोर भुजा मलाखन लोग पले, मैं महाभारत के गीतायों, मोर गांव गांव देवता धामी, मोर शहर शहर विश्वकर्मा है, पोरा पोरा मा अभिमन्यु औ भीम अर्जुन घर घर मा है, मोर हाड़ा बजरू बरोबर रे मैं वीर दधीची दानियों, छत्तीसगढ़ के माटियों रे मैं छत्तीसगढ़ के माटियों, ठीक है। जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ महतारी। और यही चीज़ है बेटा जो हमको दिल्ली से यहाँ खींच के ले आई। चाहते तो वहाँ भी पढ़ा सकते थे, लेकिन अपनी माटी है, ये अपनी मिट्टी है, क्यों ना अपने बच्चों को ये ज्ञान हम दे सकें। यही हमारी मंशा थी जो हमको छत्तीसगढ़ खींच के लाई है। और आप सभी छत्तीसगढ़ वासियों से, निवासी से ये मेरा, अ, निवेदन है कि बेटा आप जो है पढ़िए अच्छे से, खूब आगे बढ़िए, न सिर्फ राज्य प्रशासनिक सेवा में बल्कि यूपीएससी के अंतर्गत भी हमारे यहाँ के बच्चे जाएंगे तो मज़ा आ जाएगा। और ये जो गीत मैंने गाया ये लक्ष्मण मस्तुरिया जी का गीत था, है ना, जो आज हमारे बीच नहीं रहे और जो हमारे छत्तीसगढ़ की जान है, शान है, महान है। और इनकी महानता को जानते हुए, समझते हुए बस एक आह्वान उन्होंने किया था कि जागो रे छत्तीसगढ़ के लोग, आलस को त्यागो रे। और हमको आलस को त्यागना पड़ेगा और जागना पड़ेगा, तभी तो छत्तीसगढ़ का हर एक बच्चा न सिर्फ पीएससी बल्कि यूपीएससी भी क्वालिफाई करेगा। और आज हमारे साथ जुड़ करके आनंद ले रहे हैं आप और हम भी आनंद ले रहे हैं। इस आनंद को बरकरार रखते हैं। फटाफट जाइए Competition Community के App पे, यदि आपको मज़ा आया तो टेस्ट दे करके आइए। 5 मिनट के बाद मिलेंगे और मैं आपको रिजल्ट बताऊंगा, ठीक है ना। Thank you.
हाँ, वो प्योर छत्तीसगढ़िया हैं, सब के सब यहाँ प्योर छत्तीसगढ़िया हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि छत्तीसगढ़िया है तो टैलेंट की कमी है, सब टैलेंटेड है, आप भी टैलेंटेड हैं बेटा, ठीक है ना। और टैलेंट की खान से ही कंपटीशन Community जो है आप लोगों के लिए ये सब चीज़ें लेकर के आ रहा है, ठीक। और जाइए फटाफट App में टेस्ट दे करके आइए, टेस्ट का रिजल्ट मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊंगा, ठीक है ना। ठीक, ग्रैंड सल्यूट हमको नहीं बेटा, ग्रैंड सल्यूट छत्तीसगढ़ महतारी को जिसने हमें यहाँ जन्म दिया, है ना, ठीक है। चलिए मिलते हैं, जल्दी से फटाफट आइए टेस्ट देके, ठीक। नहीं नहीं, मैं इसने पहिर के आता हूँ डेली, शादी वादी में नहीं जाऊँ, ठंडी लागते देख रहे भर, ठीक है, ठीक। आइए जल्दी टेस्ट देके।
शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। जैसी आज की क्लास रही वैसी आप लोगों का रिजल्ट रहा। पार्वती पहले नंबर पे है, है ना, चालीस में चालीस लाए है नोनी, तेखर पर बिकट ताली बजावा, है ना। फोर्टी में फोर्टी, बीस के बीस क्वेश्चन सही है, ठीक है। दूसरे नंबर पे दुर्गावती है ना, सैंतीस दशमलव तीन चार, बहुत बढ़िया नंबर बेटा। अशोक का भी सैंतीस दशमलव तीन चार, और देखिए पूरे के पूरे thirty seven point three four number आ रहा है। पहले नंबर पे पार्वती हैं, दूसरे नंबर पे दुर्गावती, तीसरे नंबर पे अशोक, चौथे नंबर पे हर्षवर्धन, पांचवें नंबर पे दीपक ठाकुर। ये सब के सब जो हैं बेटा ये दूसरे नंबर पे हैं, क्योंकि दुर्गावती, अशोक, हर्षवर्धन, दीपक, कुसुम का मात, दीपक और हर्षवर्धन, इनका खाली एक एक क्वेश्चन गलत है, सबको सैंतीस दशमलव क्या मिला है, तीन चार नंबर मिला है, ठीक है ना। क्लियर है कि नहीं? ठीक है। और <clears throat> हाँ ठीक, दीपक आ गया, कुसुम, रशीदा, अजय, योगिता, लखन, बहुत बहुत बढ़िया बढ़िया नंबर आप लोग लेकर के आए हैं, दिल खुश हो गया, आनंदित हो गया। चलिए दीपांजलि, आपको भी बहुत बहुत बधाई, आपका भी फोर्टी मार्क्स आया है, आप बहुत अच्छी स्टूडेंट हैं पूरे कंपटीशन Community की, है ना। हर वीडियो में आपका कमेंट आता है, बहुत बहुत बधाई आपको भी, ठीक है ना। चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, और इसी तरीके से पढ़ते रहिए, इसी तरीके से आगे बढ़ते रहिए, ठीक है ना। हाँ दीपांजलि, मैंने आप ही का नाम लिया है अभी, ठीक है, आपका भी फुल मार्क आया है। क्लियर है सभी को? चलिए मिलते हैं बेटा कल, ठीक है। आज की क्लास जो थी वो बहुत बढ़िया तरीके से संपादित हुई और बहुत बढ़िया आप लोगों का रिजल्ट रहा। मिलते हैं कल एक टॉपिक के साथ। अब एक दो टॉपिक बचे हैं जो फैक्चुअल फैक्चुअल हैं, जिसको मैंने जानबूझ के आखिरी में रखा था, तो उसको भी हम कंप्लीट कर देंगे, ठीक है। और बस आप पढ़ते रहिए और सभी सब्जेक्ट्स को बराबर ध्यान दीजिए, ठीक है। और छत्तीसगढ़ को सबसे ज़्यादा ध्यान दीजिए, क्योंकि छत्तीसगढ़ का सबसे ज़्यादा वेटेज है, ठीक है। इन्हीं आशाओं के साथ, इन्हीं ख्वाहिशों के साथ, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़, जय जय जय। धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।